हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ncert tutorial के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 9th के साइंस के चैप्टर नंबर 12 को, जिसका नाम है improvement in food resources. और यहाँ पर इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं ncert बुक की मदद से, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ। और यहाँ पर जो हमारा ncert हम यूज कर रहे हैं वो है लेटेस्ट ncert, ठीक है। और यहाँ पर यह हमारे सीरीज का नाम है, मतलब कि इस नाम से आपको प्लेलिस्ट मिलेगा जिसमें कि आपको साइंस के सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, क्योंकि यहां पर यह लास्ट चैप्टर है। इसके पहले सारे वीडियोस, सारे चैप्टर्स अपलोड कर दिए हैं मैंने और प्लेलिस्ट में एडेड है, आप जाकर के सारे वीडियोस, सारे चैप्टर्स पढ़ सकते हैं। अब यहां पर आइए चैप्टर को शुरू करते हैं। तो यहां पर चैप्टर का नाम आप क्या देख रहे हैं? चैप्टर का नाम देख रहे हैं improvement in food resources. तो भाई हमें यहां पर पढ़ना क्या है? यही चीज पढ़ना है कि भाई जो हमारा फूड रिसोर्स है ना, इसमें हम लोग इंप्रूवमेंट कैसे कर सकते हैं। मतलब यहां पर कहना क्या है भाई, यहां पर कहना यह है कि देखो हम लोग ऑर्गेनिज्म है, जितने भी पृथ्वी पर ऑर्गेनिज्म है सभी को जिंदा रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए फूड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। भाई यहां पर अगर हम लोग इंसानों की खासकर बात करें तो हमारी आबादी लगातार बढ़ रही है। भाई आपके देश में ही देखिए कितनी आबादी बढ़ चुकी है, 140 करोड़ की आबादी हम लोग पार कर चुके हैं, पूरी दुनिया के सबसे ज्यादा आबादी वाले देश हम लोग बन चुके हैं। तो इतनी जब आबादी बढ़ रही है तो लोगों को भोजन भी चाहिए भाई, भोजन चाहिए। हमारे पास जानवर भी बहुत सारे हैं, उन सबको भी भोजन चाहिए। तो यहां पर हम क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में कि हमारे जो फूड रिसोर्सेज है, चाहे वो प्लांट बेस्ड food resources हो जैसे कि क्रॉप्स हो गए, या फिर एनिमल बेस्ड food resources हो, मिल्क हो गया, मीट हो गया, अंडा हो गया, इन सब का हम प्रोडक्शन कैसे बढ़ा सकते हैं, इनको हम इंप्रूव कैसे कर सकते हैं कि हम अपनी जरूरतों को पूरा करने पाए। यही चीज यहां पर इस चैप्टर में हमें पढ़ना है, समझना है और जानना है। समझ गए? तो यहां पर जब आप ये चैप्टर शुरू करेंगे तो यही बात सबसे पहले आपको कही जा रही है। क्या कहा जा रहा है? We know that all living organism need food. हमें पता है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सबको फूड चाहिए, सबको खाना चाहिए। ये तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। कहता है कि food supplies protein, carbohydrate, fats, vitamin and minerals, all of which we require for body development, growth and health. वही बात है भाई, फूड हमें क्यों जरूरी होता है? क्योंकि फूड से हमें protein, carbohydrate, fat, vitamin, minerals मिलते हैं, जो कि हमारे शरीर को ग्रोथ करने के लिए, एक्टिविटी करने के लिए, या फिर हमारा हेल्थ अच्छा रखने के लिए, या डेली जो हम वर्क करते हैं ना उसके लिए हमें जरूरी होता है, ठीक है। कहता है कि both plants and animals are major sources of food for us. We obtain most of this food from agriculture and animal husbandry. भाई यहां पर क्या है कि हमारे लिए फूड सोर्सेस क्या है? तो हमारे लिए फूड सोर्सेस एनिमल्स भी हैं और साथ में हमारे लिए फूड सोर्सेस प्लांट्स भी हैं। प्लांट्स से हमें क्रॉप्स वगैरह, फल मिलता है, सब्जी मिलता है, सब चीजें मिलती हैं। और वहीं एनिमल से हमें क्या मिलता है? मीट मिलता है, अंडा मिलता है, या फिर दूध मिलता है, या फिर आप अगर कहें तो घी भी मिलता है, बटर भी मिलता है, और भी कई सारी चीजें मिलती है, ठीक है। तो मतलब क्या, हमारे लिए फूड का सोर्स क्या है?
पहला तो एग्रीकल्चर है और दूसरा एनिमल हस्बेंड्री है। एग्रीकल्चर मतलब तो आप समझ रहे हैं कि जहां पर क्रॉप्स को हम उगाते हैं वो हमारा एग्रीकल्चर हो गया। एनिमल हस्बेंड्री का क्या मतलब हुआ? मतलब कि हम लोग जब अपने फूड रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जानवरों का देखभाल करते हैं, जानवरों को पालते हैं, संभालते हैं, जैसे गाय को पालना ताकि हमें गाय से दूध मिले, तो वो हमारा एनिमल हस्बेंड्री में आता है। ठीक है, तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या आता है? आगे यहां पर कहता है कि we read in newspapers that efforts are always being made to improve production from agriculture and animal husbandry. Why is this necessary? Why we can not make do with the current level of production? वही सवाल है भाई कि हम लोग हमेशा न्यूज में पढ़ते हैं कि हमारे आसपास दुनिया में क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर से प्रोडक्शन बढ़ाने की बात की जा रही है, एनिमल हस्बेंड्री से प्रोडक्शन बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। मतलब कि पहले अगर हम 100 किलो अनाज उगाते थे, अब हम 150 किलो अनाज उगाने की बात कर रहे हैं। पहले हम 10 गाय रखते थे, अब 20 गाय रखने की बात हो रही है। क्यों हो रहा है ऐसा? ऐसा क्यों हम चाहते हैं कि यहां पर हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाएं? क्यों हम चाहते हैं ऐसा? क्यों नहीं है कि जितना भी प्रोडक्शन है उतना ही में हम लोग काम चला ले? तो भाई यहां पर आंसर वही है जो कि इस वीडियो के शुरुआत में मैंने कहा था। क्या कहा था मैंने? कि भाई इंडिया में पॉपुलेशन बढ़ रहा है, यही चीज कहता है। India is a very populous country, our population is more than 1 billion people. ये तो भाई पुराना डाटा बोल रहा है, मैंने आपको बोला ना कि 1.5 बिलियन होने वाले हैं हम लोग और दुनिया के मोस्ट पॉपुलस कंट्री हम लोग बन चुके हैं। ठीक है, कहता है कि and it is still growing as food for this growing population we will soon need more than a quarter of billion ton of grain every year. अब यहां पर कहता है कि यहां पर quarter of billion ton grain हमें हर साल चाहिए होगा, मतलब बिलियन टन का एक चौथाई। ठीक है, कहता है कि this can be done by farming on more land. अब यहां पर बात है कि हम लोग कैसे एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। तो पहला तरीका है कि हम लोग क्या अपनाएंगे, हम लोग ज्यादा जमीन पर खेती करेंगे, ज्यादा लैंड पर खेती करेंगे तो हमारा क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। बट यहां पर एक बात कहता है कि but India is already intensively cultivated, as a result we do not have any major scope for increasing the area of land under cultivation. कहता कि देखो भाई इंडिया में अभी तक अगर हम देखें तो हमारे पास जितनी जमीन थी खेती करने के लायक, हम उस सारी जमीन पर खेती कर रहे हैं। तो अब हम जमीन बढ़ा करके खेती नहीं बढ़ा सकते हैं, अब हम जमीन बढ़ा करके प्रोडक्शन नहीं बढ़ा सकते हैं, तो ये रास्ता हमारे लिए बंद हो चुका है। इसलिए कहता है कि therefore it is necessary to increase our production efficiency for both crops and livestock. इसलिए हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि हम अपना प्रोडक्शन एफिशिएंसी बढ़ाएं। एफिशिएंसी बढ़ाने का क्या मतलब है? मतलब यहां पर कि देखो भाई मेरे पास एक जमीन है जो कि मान लो कि 1 एकड़ है, 1 एकड़ जमीन में पहले मान लो कि 10 टन अनाज उगता था, तो हम एफिशिएंसी बढ़ाएंगे, इसी जमीन में हम लोग क्या करेंगे, 15 टन अनाज उगाएंगे, तो ये हमारा क्या बढ़ गया, हमारा एफिशिएंसी बढ़ गया। ये एक उदाहरण है कि भाई इस प्रकार से हमें क्या करना है, एफिशिएंसी बढ़ाना है। अब यहां पर जानवरों में कैसे एफिशिएंसी बढ़ेगा भाई? जानवरों में एफिशिएंसी इस प्रकार से बढ़ेगा कि एक गाय है जो कि 10 केजी दूध देती है, तो अब हम उसमें क्या ऐसा कर दें, उसको क्या ऐसा खिला दें, उसका कैसे ध्यान रखें कि वो 15 किलो दूध देने लगे। इस प्रकार से हमें एफिशिएंसी बढ़ाना है कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हैं, लेकिन हमें प्रोडक्शन बढ़ाना है। यही बात यहां पर कहता है। आगे यहां पर कहता है कि efforts to meet the food demand by increasing food production have led to some successes so far. यहां पर कहता है कि जो हमारा फूड डिमांड है हमारे आसपास, मतलब जो लोगों की जरूरतें हैं उसको पूरा करने का जो एक कोशिश किया गया है आज तक फूड प्रोडक्शन बढ़ा करके, वो आज तक तो हमको ऐसा दिखा है कि भाई वो ठीक ठाक रहा है, हमारा काम एक प्रकार से चल गया है। आज तक हुआ क्या है भाई? आज तक हमारे देश में हुआ ग्रीन रिवॉल्यूशन। ग्रीन रिवॉल्यूशन आया हमारे देश में, जिसमें क्या किया गया, क्रॉप्स का प्रोडक्शन बढ़ाने के ऊपर फोकस किया गया, खासकर वीट और राइस के प्रोडक्शन को बढ़ाने के ऊपर फोकस किया गया। कैसे बढ़ाया गया? तो इसमें कई तरीके अपनाए गए थे, जैसे HYV seeds का इस्तेमाल किया गया, हाई यील्डिंग सीड्स का इस्तेमाल किया गया, अच्छा इरिगेशन सिस्टम लगाया गया, फर्टिलाइजर मैन्योर का इस्तेमाल किया गया, पेस्टिसाइड बहुत इस्तेमाल किया गया, मशीन्स यूज किए गए, ताकि हम लोग क्या कर सके, एफिशिएंसी बढ़ा सके। समझ गए? इस तरीके से ग्रीन रिवॉल्यूशन की मदद से हमारा प्रोडक्शन बढ़ाया गया। इसके बाद आया व्हाइट रिवॉल्यूशन। व्हाइट रिवॉल्यूशन आया जिसमें क्या किया गया, दूध का प्रोडक्शन बढ़ाने के ऊपर फोकस किया गया। यहां पर कई सारे तरीके अपनाए गए, जैसे कि मिल्क का ग्रिड बनाया गया, मतलब कि कई सारे शहरों को जोड़ा गया। जो आपको किसान थे, जो गाय को पालते थे, मिल्क प्रोडक्शन करते थे, उनका कोऑपरेटिव बनाया गया, बहुत सारे काम किए गए। इन सब कामों के जरिए क्या किया गया, प्रोडक्शन बढ़ाने की कोशिश की गई, ताकि हमारे देश में जो फूड का रिक्वायरमेंट है, लोगों को न्यूट्रिशन का जो रिक्वायरमेंट है, उसको पूरा किया जा सके। अब यहां पर कहता है कि however these resources mean that our natural resources are getting used more intensively. अब यहां पर कहता है कि हम लोग ये जो तरीका अपना रहे हैं, ये जो रिवॉल्यूशन हमने किया है, इससे क्या हुआ है, हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो अब ज्यादा इंटेंसिवली यूज हो रहे हैं। इसका क्या मतलब हुआ भाई? इसका मतलब यह हुआ कि देखो, अगर यहां पर कोई जमीन है, इस जमीन पर पहले 1 टन अनाज उगता था, तो अब हम यहां 2 टन अनाज उगा रहे हैं। कैसे 2 टन अनाज उगा रहे हैं? यहां पानी हम ज्यादा दे रहे हैं, अच्छी क्वालिटी के सीड्स यूज कर रहे हैं, ट्रैक्टर चला रहे हैं, या फिर पेस्टिसाइड डाल रहे हैं, फर्टिलाइजर डाल रहे हैं, सब करके हम यहां 1 टन से बढ़ा करके हमने प्रोडक्शन 2 टन कर दिया। अच्छी बात है, कर दिया। लेकिन यहां पर यह जो जमीन है, इस जमीन की क्वालिटी खराब हो रही है।
अब ये कैसे हो रही है, हम ये समझिए कि यहां पर जो फर्टिलाइजर डालते हैं, केमिकल डालते हैं, उससे इस जमीन की जो क्वालिटी है वो खराब हो जाती है। इस तरीके से एग्जांपल से समझिए कि एक आदमी है, जैसे मैं हूं, मेरी कैपेसिटी है कि मैं 50 किलो का वजन उठा सकता हूं और दिन भर काम कर सकता हूं 50 किलो के वजन को उठा करके। मतलब 50 किलो के बोड़े को उठा करके कहीं रखना है तो 100 बोड़े में रख दूंगा दिन भर में, तो मुझे तकलीफ नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर मुझे कोड़े मार करके जबरदस्ती मुझसे 100 किलो के बोड़े अगर उठवाए जाएं और मैं 100 बोड़े उठा करके रखने लगूं तो मेरी हालत खराब हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मेरी कैपेसिटी से बाहर मुझसे काम करवाया जा रहा है। बिल्कुल वही चीज है कि जो हमारा लैंड है ना, उसमें हमने रिसोर्सेज डाल दिए, पानी डाल दिया, अच्छी क्वालिटी का सीड डाल दिया, फर्टिलाइजर डाल दिया, केमिकल्स पेस्टिसाइड डाल दिए, वीडीसाइड डाल दिए, बहुत चीजें डाल दी। हमने प्रोडक्शन तो बढ़ा लिया, लेकिन जमीन ही हमारा खराब होने लगा। समझ गए? यही बात है। इसके साथ ही यहां पर क्योंकि हम लोग इरिगेशन बहुत ज्यादा कर रहे हैं तो हमारा जो पानी है जमीन के नीचे वो भी बहुत ज्यादा यूज हो रहा है, तो जमीन में पानी भी खत्म हो रहा है। तो मतलब बहुत तरीके के प्रॉब्लम्स है, समझ गए। आगे कहता है कि as a result there are more chances of causing damage to our natural resources to the point of destroying their balance completely. मतलब आज के समय में हमारी स्थिति ऐसी हो चुकी है कि अगर हम इसी ट्रेंड को फॉलो करते रहे, इसी प्रकार से प्रोडक्शन बढ़ाते रहे, तो आगे चल करके हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो इस कदर खराब हो जाएंगे कि वो रिटर्न नहीं हो सके। मतलब वो बंजर जमीन हो जाएगी। जैसे इस जमीन पर हम इसी प्रकार से खेती करते रहे ना, तो ये जमीन बंजर हो जाएगी, यहां खेती ही होने लायक नहीं रहेगा। या फिर इस जिस इलाके में ये खेत है उस इलाके में पानी खत्म हो जाएगा, लोगों को पानी पीने के लिए नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति आ सकती है। यही बात यहां पर आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। कहता है कि therefore it is important that we should increase food production without degrading our environment. मतलब हमें इस प्रकार से अपना फूड प्रोडक्शन बढ़ाना है कि हमारे एनवायरमेंट पर भी बैड इंपैक्ट ना पड़े और ना ही हम अपने नेचर का बैलेंस डिस्टर्ब करें, बल्कि उसको मेंटेन करके रखें। मतलब कि उसकी जमीन जो है उसको इस कदर हम इस्तेमाल करें कि उसकी क्वालिटी मेंटेन रहे, उस सॉइल की फर्टिलिटी खराब ना हो, वो जितना है उतना ही बना रहे और उसमें कोई परेशानी ना हो। आगे कहता है कि hence there is a need for sustainable practices in agriculture and animal husbandry. मतलब कि यहां पर हमें क्या करना है, एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री में सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस अपनाने। सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस अपनाने का क्या मतलब है? मतलब कि हम इस प्रकार से इन रिसोर्सेस का इस्तेमाल करें कि आज हमारी जो जरूरत है वो भी पूरी हो जाए और आगे चल के भी हम इनका इस्तेमाल करते रहें। मतलब कि इनको परमानेंटली डैमेज नहीं करना है। मतलब जिस जमीन पर हम खेती कर रहे हैं उसको इस प्रकार से खेती करो उस जमीन को कि आज हमारी जरूरत के लिए अनाज हमको मिल जाए, लेकिन आज के 20 साल भी उस जमीन पर खेती हो सके, 50 साल बाद भी हो सके, 100 साल के बाद भी उस जमीन पर खेती हो सके। यही हमको यहां पर सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस करना है, यही चीज यहां पर कह रहा है।
आगे कहता है कि also simply increasing grain production for storage in warehouses can not solve the problem of malnutrition and hunger. अब कहता है कि देखो भैया, आपने बहुत मेहनत किया खेत में, और खेत में मेहनत करके खूब खेती किया और खूब अनाज उगा दिया, और अनाज जाकर के आपने कहां रख दिया, गोदाम में रख दिया। तो क्या उससे लोगों का पेट भर जाएगा या लोगों की जरूरतें पूरी हो जाएंगी? जी नहीं, वैसा तो होता नहीं है। लोगों के पास जब खाना पहुंचेगा, लोग उसको खाएंगे, तब उनकी भूख मिटेगी, तब उनको एक प्रकार से हंगर उनकी दूर होगी। तो यही चीज कहता है कि people should have money to purchase food. Food security depends on food, both availability of food and access to it. अब यहां पर बात क्या है, कहता है कि भाई देखो फूड सिक्योरिटी जो है वो दो चीजों के ऊपर डिपेंड करती है। पहला तो भाई आपका फूड अवेलेबल होना चाहिए और साथ में लोगों का उस तक एक्सेस होना चाहिए। आपने अगर खेती करके अनाज गोदाम में रख दिया तो क्या फूड सिक्योरिटी हो गया? वैसे फूड सिक्योरिटी आप अच्छे से पढ़ेंगे अपने इकोनॉमिक्स के चैप्टर नंबर 4 में, पूरा चैप्टर है इस चीज के बारे में, तो आपको पता होगा कि भाई फूड सिक्योरिटी का क्या मतलब है। मतलब कि पहला तो बात है कि भाई आपके पास अनाज होना चाहिए, मतलब पूरे देश में, और साथ में फूड जो है वो हर लोग तक पहुंचना चाहिए। सरकार पीडीएस दुकान चलाती है, डिस्ट्रीब्यूशन करती है, बहुत चीजें करती है, एफसीआई के द्वारा प्रोक्योरमेंट करती है ताकि लोगों तक पहुंचाया जाए। ये दोनों चीजें फूड सिक्योरिटी के लिए इंपॉर्टेंट होती है। अब आगे कहता है कि the majority of our population depend on agriculture for their livelihood. Increasing the income of people working in agriculture is therefore necessary to combat the problem of hunger. अब यहां पर कहता है एक पॉइंट आपसे क्या कहा कि भाई लोगों के पास पैसा होना चाहिए ताकि वो फूड को परचेज कर सके। अब यहां पर कहता है कि देखो भाई, हमारे देश में जो ज्यादातर लोग हैं वो एग्रीकल्चर करके अपनी कमाई करते हैं, एग्रीकल्चर से उनका पूरा परिवार चलता है, इसलिए लोगों का इनकम बढ़ाने पर भी हमें काम करना होगा ताकि वो अपने जो हंगर का प्रॉब्लम है, भूख की जो समस्या है, भूखमरी की जो समस्या है, उसको टैकल कर सके। मतलब कि लोगों के पास अगर पैसा होगा तो वो बाजार से जाकर खरीदेंगे, खाएंगे, खुश रहेंगे, ऐश में रहेंगे। समझ गए? आगे कहता है कि scientific management practices should be undertaken to obtain high yield from farms. यहां पर कहता है कि देखो भाई, हमें अगर अपने फार्म से, अपने जमीन से, खेत से हाई यील्ड लेना है तो हमें क्या करना होगा, साइंटिफिक मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस अपनानी होंगी। मतलब जो साइंटिफिक तरीका है उससे हमें एग्रीकल्चर करना होगा, एनिमल हस्बेंड्री करना होगा, तभी हमारा प्रोडक्शन बढ़ सकता है, तभी हम उससे जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम बढ़ा सकते हैं, उनको उनके जमीन से ज्यादा हम प्रोडक्शन दे सकते हैं। अब यहां पर आगे कहता है कि for sustained livelihood one should undertake mixed farming, intercropping, integrated farming practices, for example combine agriculture with livestock, poultry, fisheries, beekeeping. अब यहां पर शॉर्ट में आपको यह पता चलेगा कि आगे हमें क्या पढ़ना है। यहां पर कह रहा है कि देखो भाई, कोई किसान है, कोई आदमी जो कि एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है अपना इनकम के लिए, उसको अगर अच्छा लाइवलीहुड प्राप्त करना है तो उसको क्या करना होगा? पहला तो फार्मिंग के अलावा भी कुछ काम करना होगा। मतलब कि अगर वो खेत में खेती कर रहा है, उसके अलावा क्या करे? उसके अलावा वो लाइव स्टॉक पाले, पोल्ट्री पाले, फिशरीज का काम करे, बी कीपिंग का काम करे, और साथ में जो वो अपना खेत है उसका खेत में वो मिक्स्ड फार्मिंग करे, इंटरक्रॉपिंग करे, इंटीग्रेटेड फार्मिंग करे, तो मतलब कई सारी चीजें करे ताकि वो अपना इनकम ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सके। अब यहां पर आगे क्या कहता है? कहता है कि the question thus become how do we increase the yields of crops and livestock. अब यहां से मेन पॉइंट आपका शुरू होता है। अभी तक जो आपने देखा एक प्रकार से आपको चैप्टर का सार समझ में आ रहा था कि भाई हमारा टारगेट क्या है। हमारा टारगेट सिंपल है कि भाई हमें क्या करना है, प्रोडक्शन बढ़ाना है। किस चीज में? एग्रीकल्चर में, लाइव और साथ में लाइव स्टॉक में, मतलब कि एनिमल हस्बेंड्री में प्रोडक्शन बढ़ाना है। लेकिन प्रोडक्शन इस तरीके से बढ़ाना है कि हमारे नेचर को नुकसान नहीं होना चाहिए, हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस हमें अपनाने हैं, तो और साथ में हमें साइंटिफिक मेथड भी अपनाना है। तो इसमें हम यहां पर अब आगे पढ़ने वाले हैं कि पहला तो हम लोग क्रॉप में कैसे प्रोडक्शन बढ़ाएंगे और साथ में दूसरा एनिमल हस्बेंड्री में कैसे प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। तो यहां पर शुरुआत सबसे पहले की गई है, टॉपिक नंबर है 12.1 improvement in crop yields. मतलब कि क्रॉप यील्ड को हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं। यील्ड कहने का मतलब क्या है? मतलब यहां पर यह है कि एक खास जमीन से, जैसे 1 एकड़ का जमीन है, उससे हम ज्यादा से ज्यादा अनाज कैसे प्राप्त करें। मतलब कि एक जमीन है 1 एकड़ का, वो अगर 10 टन अनाज देती है, उसमें 10 टन गेहूं या 10 टन हमारा चावल उगता है, धान उगता है, तो हम क्या कहेंगे उसका यील्ड कितना है, 10 टन का है। लेकिन अगर वहीं पर 15 टन उगे तो हम क्या कहेंगे, यील्ड कितना है, 15 टन का है। तो यील्ड मतलब कि एक खास जमीन के टुकड़े से कितना हमें आउटपुट मिल रहा है, यही चीज यहां पर कह रहा है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि cereal such as wheat, rice, maize, millets and sorghum provide us carbohydrate for energy requirement. अब यहां पर शॉर्ट में आपको बता दूं तो यहां पर आपको बताया गया है कि भाई किस किस फूड से हमें क्या क्या चीजें मिलती हैं, तो यह भी आप ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। वैसे मुझे नहीं लगता है कि इतना सिंपल क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन आप इसको ध्यान रखिएगा कि भाई सीरियल्स जैसे कि wheat, rice, maize, millets, sorghum से हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट किस लिए भाई, एनर्जी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। इसके बाद जो हमारे पल्सेस होते हैं, जैसे कि ग्राम हो गया जिसको चना बोला जाता है, पी मटर हो गया, ब्लैक ग्राम उड़द हो गया, या फिर ग्रीन ग्राम मूंग हो गया, पिजन पी हो गया, अरहर हो गया, लेंटिल हो गया, मसूर हो गया, ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, प्रोटीन प्रोवाइड करते हैं। जितने भी दाल होते हैं वो क्या हमें प्रोवाइड करते हैं, प्रोटीन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसके बाद ऑयल सीड आ गया। ऑयल सीड यानी कि हिंदी में तिलहन इसको कहते हैं। इसमें आपको सोयाबीन आ जाता है, ग्राउंड नट आ जाता है, सीसम आ जाता है, साथ में कैस्टर आ जाता है, मस्टर्ड, लिनसीड, सनफ्लावर, ये सारे आ जाते हैं, जिनका कि जनरली आप अपने आसपास तेल देखते हैं, समझ गए, जिससे हमें तेल प्राप्त होगा वो हमारा तिलहन हो गया। ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, तो ये हमें फैट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब यहां पर अगर इसके बाद हम लोग आगे देखें तो आगे यहां पर कहता है कि vegetables, spices and fruits provide a range of vitamins and minerals in addition to small amount of protein, carbohydrate and fats. जो हमारे वेजिटेबल्स होते हैं या फिर सब्जी में सो मसाले हम लोग इस्तेमाल करते हैं या फिर जो हमारे पास फ्रूट्स होते हैं, ये हमको विटामिन मिनरल्स देते हैं और साथ में कुछ हद तक हमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स वगैरह भी देते हैं। अब आगे कहता है कि in addition to these food crops, fodder crops like berseem, oats and Sudan grass are raised as food for livestock. अब यहां पर कुछ क्रॉप्स के नाम दिए गए हैं, जैसे बरसीम्स है, ओट है, सूडान ग्रास है। इनको हम लोग क्यों उगाते हैं? इनको हम लोग उगाते हैं ताकि हम अपने जो लाइव स्टॉक है, यानी जो गाय हमने पाला हुआ है, बकरी पाला हुआ है, उनको हम लोग ये चीजें खिला सकें। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे कहता है कि different crops require different climatic condition, कि भाई अलग अलग क्रॉप्स जो होते हैं उनके क्लाइमेटिक कंडीशन अलग अलग होते हैं। जैसे अगर हम लोग वीट को देखें तो उसको क्लाइमेटिक कंडीशन अलग रिक्वायर्ड होता है, राइस को अलग रिक्वायर्ड होता है। तो हर प्लांट को उगने के लिए जो कंडीशन चाहिए होता है वो अलग अलग होता है। यही सिंपली बात है। जैसे अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन का मतलब क्या है, मतलब कि अलग अलग टेम्परेचर चाहिए, अलग अलग फोटो पीरियड चाहिए। अब फोटो पीरियड का मतलब क्या हुआ, तो यहां एक लाइन लिखा हुआ है, photo period are related to duration of sunlight. मतलब कि कोई प्लांट है, उसको एक दिन में कितना धूप मिल रहा है, कितने समय तक वो उसको धूप मिल रहा है, तो वो फोटो पीरियड होगा। जैसे गर्मी के दिनों में दिन लंबा होता है, ज्यादा देर तक सूरज उगता है, तो फोटो पीरियड क्या है, लंबा है। सर्दी के दिनों में दिन छोटा होता है, सूर्य कम देर तक उगता है, तो फोटो पीरियड क्या है भाई, छोटा है। समझ गए? तो यहां पर यही चीज है कि फोटो पीरियड अलग अलग चाहिए होता है अलग अलग क्रॉप को, अलग अलग प्लांट को। आगे कहता है कि growth of plant and flowering are dependent on sunlight. As we all know, plants manufacture their food in sunlight by the process of photosynthesis. हमें भाई पता है कि फोटोसिंथेसिस से प्लांट अपना भोजन बनाते हैं, ये तो आपको पता है क्योंकि आपने पीछे के क्लासेस में ही इस चीज को पढ़ लिया है। अब यहां पर कहता है कि there are some crops. अब यहां पर आपको पढ़ना है अलग अलग टाइप्स ऑफ क्रॉप्स जो कि सीजन के आधार पर उगते हैं, मतलब अलग अलग सीजन में अलग अलग क्रॉप्स उगते हैं, उनके बारे में यहां पर टाइप्स की बात की जा रही है। अब कहता है कि there are some crops which are grown in rainy season और कॉल्ड खरीफ क्रॉप्स। कुछ ऐसे क्रॉप्स हैं जो कि रेनी सीजन में उगते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, खरीफ क्रॉप्स कहते हैं। और ये कब उगते हैं, जून से लेकर अक्टूबर के बीच में। अब यहां पर जून से लेकर अक्टूबर कहने का मतलब है कि मॉनसून सीजन, जिस समय मॉनसून आने वाला होता है तब इन क्रॉप्स को लगा दिया जाता है, मतलब जून के लगभग का समय। और जब मॉनसून खत्म हो जाता है तब यहां पर इन क्रॉप्स को काट लिया जाता है, लगभग अक्टूबर का समय, मतलब सर्दी जब हल्की हल्की आने लगती है तब इनको काट लिया जाता है। अब इसके बाद कुछ क्रॉप्स होते हैं जिनको विंटर सीजन में उगाया जाता है, जिसको कि हम लोग रबी सीजन कहते हैं। अब यहां पर यह सीजन होता है नवंबर से अप्रैल तक।
मतलब कि जब सर्दी आने वाली होती है तब इन रबी क्रॉप्स को लगाया जाता है, और जब गर्मी आने लगती है, मार्च खत्म होने लगता है, अप्रैल आने लगता है, जब कड़ा धूप आने लगता है, तब इनको काट लिया जाता है। अब यहां पर दोनों के उदाहरण आपको ध्यान रखने हैं। उदाहरण कौन कौन से हैं? आपका है paddy, soybean, pigeon pea, maize, cotton, green gram and black gram, ये आपको हो गए खरीफ क्रॉप्स। इसके बाद wheat, gram, peas, mustard, linseed, rabi, ये सारे हो गए रबी क्रॉप्स। तो खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप आपको ध्यान रखना है, एग्जाम्पल ध्यान में रखना है। अब यहां पर आगे एक चीज कहता है कि in India there has been a 4 times increase in the production of food grain from 1950 to 2010 with only 25% increase in the cultivable land area. अब यहां पर कहता है कि देखो भाई, 1952 में जितना हम लोग अनाज उगाते थे उससे हम लोगों ने 4 गुना अनाज उगाया 2010 में, 2010 में। लेकिन हमने खेती के लिए जमीन कितना बढ़ाया? मात्र 25%। समझ गए? तो थोड़ा सा जमीन हमने बढ़ा करके 4 गुना अनाज उगाना शुरू कर दिया। कैसे उगाए भाई, इसके लिए हमने क्या किया? तो यहां पर कहता है कि if we think of the practices involved in farming, we can see that we can divide it into 3 stages. अब यहां पर यह है कि हमने प्रोडक्शन कैसे बढ़ाया, तो अगर हम फार्मिंग के सारे प्रैक्टिसेस के हिसाब से देखें तो यहां पर हम फार्मिंग के प्रैक्टिसेस को 3 स्टेजेस में डिवाइड कर सकते हैं कि जहां पर हम इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। समझ गए? तो कहता है कि the first is the choice of seeds for planting. अब यहां पर बात है कि जब हम लोग खेती करने जा रहे हैं तो खेती के लिए सबसे पहले क्या चीज जरूरी है? एक बीज जरूरी है, सीड जरूरी है। तो भाई सीड अगर अच्छी क्वालिटी का होगा तो हमारा प्लांट भी अच्छी क्वालिटी का होगा, और अगर प्लांट अच्छी क्वालिटी का होगा तो हमें वहां पर आउटपुट भी ज्यादा मिलेगा। समझ गए? तो यही चीज कहता है कि सबसे पहले तो हमारे लिए जरूरी होता है कि हम लोग क्या करें, ऐसा सीड लें जो कि हाई क्वालिटी का हो, ज्यादा आउटपुट दे, खराब कंडीशन में भी सर्वाइव कर जाए, ये बात है। दूसरा बात कहता है कि the second is nurturing the crop plant. मतलब दूसरा स्टेज हमारे लिए है कि जब हमने क्रॉप को लगा दिया, वो प्लांट उगने लगा, तो जब तक वो प्लांट तैयार नहीं होता है, जब तक वो क्रॉप तैयार नहीं होता है, उस क्रॉप का हमें अच्छे से ख्याल रखना है। उसको जितनी पानी जरूरत है उतना पानी देना है, जितना उसको धूप जरूरत है धूप देना है, और साथ में अगर कोई वहां पर कीड़े मकोड़े हैं तो उनको भी खत्म करना है, वीड्स हैं तो उनको भी खत्म करना है, पूरी तरीके से उनको नर्चर करना है, ध्यान रखना है। आगे कहता है कि the third is the protection of the growing and harvested crops from loss. और साथ में जो हमारा अनाज उग गया है या फिर ग्रो कर रहा है उसको लॉस से बचाना है, मतलब कि वही वीड्स वगैरह लग गए, कीड़े मकोड़े लग गए, उससे बचाना है। आगे कहता है कि the major groups of activities for improving crop yield can be classified as.
Crop variety improvement, crop production improvement, crop protection management. अब यहां पर तीन प्रकार के एक्टिविटीज हैं, तीन स्टेजेस हम कह सकते हैं। पहला स्टेज कौन सा है? वो है क्रॉप वेराइटी इंप्रूवमेंट। मतलब कि हमें सबसे पहले तो बीज अच्छी क्वालिटी का चाहिए कि भाई देखो, आपने देखा होगा आम का पेड़ होता है, कुछ आम के पेड़ होते हैं उनमें बहुत आम मिलता है हमें, और कुछ आम के पेड़ होते हैं जिनमें कि बिल्कुल बहुत थोड़े थोड़े आम मिलते हैं, मतलब बहुत कम आम उगते हैं। तो भाई आपके लिए कौन सा अच्छा वाला आम का पेड़ है जिसमें कि ज्यादा आम उगा हुआ है, तो वो क्या है, उसको एक अच्छा सीड माना जाएगा, मतलब अच्छा प्लांट माना जाएगा, समझ गए। तो इसी प्रकार से अगर हमारे पास एक वीट का प्लांट है, उसमें ज्यादा अगर हमें वीट उगेगा तो वो हमारे लिए अच्छा है। यह इसी प्रकार से कहता है कि हमें क्या करना है, सबसे पहले तो क्रॉप का वेराइटी इंप्रूव करना है, क्वालिटी इंप्रूव करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, जब हमने क्रॉप लगा दिया, सीड लगा दिया, तो उसको नर्चर करना है, ध्यान रखना है, उसको जो भी जरूरतें हैं उस जरूरतों को पूरा करना है। और साथ में थर्ड है क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, मतलब कि हम क्या करेंगे, उसको वीड से बचाएंगे, हम उसको कोई कीटाणु है तो उससे बचाएंगे, कोई बीमारी है तो उससे बचाएंगे। जब हम उसको स्टोर करने जाएंगे हमारे एग्रीकल्चर को, मतलब कि जो क्रॉप है उसको जब हम स्टोर करने जाएंगे तो वहां पर स्टोरेज के समय भी हम ध्यान रखेंगे, उसका ख्याल रखेंगे। अब यहां पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, टॉपिक नंबर 12.1.1 है क्रॉप वेराइटी इंप्रूवमेंट। मतलब क्या भाई, हम लोग सीड की बात करने वाले हैं कि भाई जो सीड हम लोग लगाने वाले हैं, बीज लगाने वाले हैं, उसकी क्वालिटी को हम लोग कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। अब यहां पर कहता है कि this approach depends on finding a crop variety that can give a good yield. अब यही बात है भाई, इस स्टेप में, इस अप्रोच में हमें क्या करना है, सबसे पहले ऐसा हमें सीड खोजना है जिसका हम इस्तेमाल करें और हमें क्या मिले, गुड यील्ड मिले, मतलब ज्यादा से ज्यादा हमें अनाज प्राप्त हो। मतलब ऐसा बीज खोजो जो कि सबसे ज्यादा हमें आउटपुट दे दे। आगे कहता है कि varieties of strain of crops can be selected by breeding for various useful characteristics such as disease resistance, response to fertilizers, product quality and high yields. अब यहां पर यह है कि हमें क्या करना है, हमें ऐसा वेराइटी चुनना है, ऐसा क्रॉप चुनना है जिसमें कि हमें बहुत सारे फायदे मिले। फायदे मतलब क्या, हमें तो पहला तो यील्ड ज्यादा चाहिए, साथ में डिजीज से रेजिस्टेंस चाहिए, फर्टिलाइजर के प्रति रिस्पॉन्स चाहिए, क्वालिटी कैसा है भाई, प्लांट का क्वालिटी कैसा है, यील्ड कैसा है, इन सबके हिसाब से हमें क्या चाहिए, क्रॉप चाहिए। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, क्रॉप का ब्रीडिंग करेंगे। ब्रीडिंग कहने का मतलब क्या है, मतलब कि दो प्लांट्स को हम लोग क्या करेंगे, दो प्लांट्स हैं तो दो प्लांट्स को आपस में हम लोग मेट करवाएंगे और एक ऐसा प्लांट बनाएंगे जिसमें कि हमें क्या करना होगा, मतलब जिसमें हमें क्या मिलेगा, हमें सारे अच्छे गुण मिलेंगे। तो इस प्रकार से यहां पर यह बात कहता है। आगे कहता है कि one way of incorporating desired character into crop variety is by hybridization. अब यहां पर दो तरीके आपको पढ़ने हैं।
समझ गए। उसमें पहला तरीका क्या है, हाइब्रिडाइजेशन है कि भाई अच्छी क्वालिटी का क्रॉप हमें कैसे मिलेगा, तो हम क्या करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे। मतलब क्या, मतलब यहां पर हमारे पास दो क्रॉप हैं, दोनों क्रॉप में हमको क्या है, अलग अलग गुण है, अलग अलग फीचर है। जैसे एक क्रॉप है, इसमें यील्ड ज्यादा है, लेकिन दूसरे क्रॉप में क्या है, यील्ड कम है, लेकिन इसको बीमारी नहीं होता है, कोई कीड़ा मकोड़ा इसको नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों प्लांट को ब्रीड करवा देंगे, इन दोनों को मिला करके हम लोग एक ऐसा प्लांट बनाएंगे जिसमें कि हमारा यील्ड भी ज्यादा रहे, मतलब इसका वाला गुण भी आ जाए और इसका गुण भी आ जाए कि भाई इसको बीमारी भी ना हो, ये प्लांट कभी मरेगा नहीं, कोई कभी खराब नहीं होगा। तो ये हमारे लिए क्या है, एक बेस्ट प्लांट है, ये हमारा डिजायर्ड प्लांट है। तो इस प्रकार से हाइब्रिडाइजेशन करा के, ब्रीडिंग करा के हम ऐसा गुण को प्राप्त कर सकते हैं। अब यहां पर कहता है कि hybridization refers to crossing between genetically dissimilar plants. यही चीज है कि हम क्या करते हैं, जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट लेते हैं, मतलब दो ऐसे प्लांट हैं जिनमें आपस में कोई मतलब नहीं है, कोई एक जैसा गुण नहीं है, दोनों अलग अलग प्लांट हैं। इनको हम क्या कराएंगे, क्रॉस कराएंगे। क्रॉस करा करके हम एक ऐसा प्लांट बनाएंगे जिसमें कि दोनों के गुण हो, दोनों के अच्छे वाले गुण हो। अच्छे वाले गुण मतलब क्या, मतलब जो गुण हमको चाहिए वही गुण मिला करके एक नया प्लांट तैयार करेंगे जिसका सीड हम लोग यूज करेंगे खेती के लिए। अब यहां पर कहता है कि this crossing may be intervarietal, inter specific और इंटरजेनेरिक। अब यहां पर तीन प्रकार के हाइब्रिडाइजेशन हो सकते हैं। अब यहां पर तीन टर्म्स जो आपको दिए गए हैं ये आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यहां पर पहले एक आपको चैप्टर हुआ करता था जिसमें पूरा क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना होता था, वो चैप्टर सिलेबस से डिलीट है। अब उसका टर्म उठा करके यहां दे दिया है तो आपको समझ में आएगा नहीं, इसलिए मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा आपको इसको समझाने की कोशिश करता हूं। यहां 2 मिनट लूंगा, अगर आप समझ जाइएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारा क्या है, यहां पर हमारा स्ट्रक्चर है कि भाई हमारी दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनका क्लासिफिकेशन हम लोग करते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज के आधार पर, शरीर के बनावट के आधार पर, तो हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं। क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं? सबसे पहले आता है किंगडम। किंगडम मतलब क्या? मतलब कि भाई किस प्रकार का प्रजाति है। जैसे कि हम लोग एनिमल्स हैं तो एनिमल्स का किंगडम क्या होता है? एनिमिलिया किंगडम होता है, और प्लांट्स का अलग किंगडम होता है। समझ गए, इस प्रकार से किंगडम होते हैं। इसके बाद किंगडम के अंदर क्लासिफिकेशन होता है, फाइलम होता है। एनिमल्स में फाइलम होता है और यहां पर प्लांट्स में डिवीजन होता है, समझ गए। फिर क्लास होता है, फिर ऑर्डर होता है, फिर फैमिली होता है, फिर जीनस होता है, फिर स्पीसीज होता है। जीनस और स्पीसीज, अब यहां पर दो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
तो यहां पर आपको ज्यादा मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि भाई बहुत लंबा चौड़ा यह चीज है, पूरा चैप्टर था इसके ऊपर, सिलेबस से डिलीटेड है। तो भाई देखो यहां पर डोमेन किंगडम में क्या आ गया, डोमेन अलग चीज है, ठीक है। तो यहां पर किंगडम में क्या आ गया, तो जितने भी एनिमल्स हैं जो कि मूवमेंट कर सकते हैं वो सारे आपके क्या आ गए, एनिमल्स के किंगडम में आ गए। इसके बाद फाइलम आ गया, फाइलम में क्लास आ गया, क्लास में ऑर्डर आ गया, फैमिली आ गया, जीनस आ गया, स्पीसीज आ गया। स्पीसीज में जैसे कि हम लोग यहां पर इंसान हैं, होमोसेपियंस हम लोग स्पीसीज हैं, तो यहां पर हम लोग क्या हैं, इंसान स्पीसीज हो गए। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं तो यहां पर हमारा प्लांट है, प्लांट में अगर आप देखें तो किंगडम क्या हो गया, प्लांट किंगडम हो गया, डिवीजन हो गया। मैंने कहा ना कि फाइलम के जगह पर प्लांट्स में डिवीजन होता है। इसके बाद हम लोग बात करें तो क्लास यहां पर आ गया, डाइकोटोलिडन हो गया। इसके बाद ऑर्डर हो गया, फैमिली हो गया, जीनस हो गया, स्पीसीज हो गया। सिंपली ये समझिए कि आपके सबसे नजदीक वाला जो होगा वो या तो आपके स्पीसीज के आसपास मिलेगा या तो जीनस के आसपास मिलेगा। जैसे हम लोग सुनते हैं कि हम लोग मंकी लोगों से आए हैं, कि भाई मंकी लोग से हम लोग सुधर करके या ग्रोथ करके या इंप्रूवमेंट होकर के इंसान बने। तो हम लोग का सबसे क्लोज क्या है, हम लोग का सबसे क्लोज है मंकी है, चिंपांजी है, इस प्रकार के मैमल्स हैं, ठीक है। तो ये हमारे species, different type of species हो सकते हैं या फिर हमारे डिफरेंट जीनस में आ सकते हैं। तो यहां पर यह समझिए कि देखिए जब हम लोग एक ही स्पीसीज के अलग अलग वैरायटी के बीच में हम लोग अगर जब ब्रीडिंग करवाते हैं तो वो हमारा कैसा हाइब्रिडाइजेशन होता है, इंटरवेराइटल। मतलब यहां पर अगर आप लोग देखिए तो यहां पर आपके सामने मैंगो है, आम है भाई। तो आम आपको पता है कि कई प्रकार का होता है। आम जैसे लंगड़ा आम होता है, दशहरी आम होता है, और भी बहुत प्रकार के आम होते हैं। तो हम क्या करें, लंगड़ा आम ले, दशहरी आम ले, उनके बीच में जब हाइब्रिडाइजेशन करा दें तो वो क्या होगा, इंटरवेराइटल, हमारा इंटरवेराइटल हाइब्रिडाइजेशन होगा। क्यों होगा भाई? क्योंकि दोनों सेम स्पीसीज है, दोनों मैंगो हैं, लेकिन उनका वेराइटी सिर्फ अलग है। वेराइटी देखिए स्पीसीज से भी नीचे आता है, समझ गए। एक ही प्लांट है, एक ही हमारा स्पीसीज है, लेकिन उसमें वेराइटी है, तो वो हमारा इंटरवेराइटल हो गया। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, यहां पर इंटर स्पेसिफिक हम लोग हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं। मतलब कि यहां पर दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं। अब यहां पर देखिए दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में कहने का मतलब क्या है, मतलब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जैसे हम लोग देखते हैं ये मैंगो है, तो मैंगो में ये तो आपको हो जाएगा यहां पर, यहां देखिए हमारा क्या है, सेम जीनस है, सेम जीनस, लेकिन हमारा स्पीसीज डिफरेंट है। तो यहां देखो ये काजू है और ये आम है, दोनों में क्या डिफरेंस है भाई, हमारा किंगडम सेम है और यहां तक हमारा ऑर्डर तक सेम है, और यहां पर हमारा जो फैमिली है यानी कि जो हमारा जीनस है वो सेम है, सेम है नहीं, अलग अलग है। ये अलग अलग जीनस है मतलब क्या, ये आपका किस प्रकार का हाइब्रिडाइजेशन होगा, ये आपका हाइब्रिडाइजेशन होगा आपका इंटरजेनेरिक, मतलब कि इनका जीनस जो हमारा जेनरा है वो अलग अलग है। तो इनके बीच में जब हम लोग हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे, मतलब काजू के और मैंगो के बीच में जब हम लोग हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे तो यह हमारा कैसा होगा, इंटरजेनेरिक हो जाएगा। लेकिन यहीं पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जो कि आपको मैग्नीफेरा जीनस के अंदर ही होते हैं, लेकिन वो मैंगो नहीं होगा बल्कि कोई दूसरा आपका प्रजाति होगा, समझ गए। बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं। तो मैंगो का जब हम उसके साथ हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे, सेम जीनस है, ये वाला सेम है लेकिन स्पेसीज डिफरेंट है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा इंटरजेनेरिक, ठीक है। तो यहां पर सॉरी इंटर स्पेसिफिक, ठीक है। तो तीन प्रकार के हाइब्रिडाइजेशन हो गए। पहला इंटर वेराइटल, सेम स्पीसीज के अलग अलग वैरायटी के बीच में। दूसरा इंटर स्पेसिफिक, सेम स्पीसीज मतलब डिफरेंट स्पीसीज के बीच में लेकिन जीनस सेम होगा। और साथ में हमारा है इंटरजेनेरिक, डिफरेंट जेनरा के बीच में। अब देखिए ये जेनस और जेनरा सेम चीज है, जेनस आपका सिंगुलर वर्ड है, जेनरा आपका इसका प्लूरल है, ठीक है। यहां पर तीन प्रकार का हाइब्रिडाइजेशन हम लोग करा सकते हैं। अब यहां पर कहता है कि another way of improving the crop is by introducing a gene that would provide the desired characteristic, this result in genetically modified crop. दूसरा जो तरीका है अच्छी क्वालिटी का क्रॉप प्राप्त करने का, मतलब जो क्रॉप हमें रिक्वायर्ड है वो क्रॉप प्राप्त करने का दूसरा जो तरीका है वो है हम लोग क्या करें, जीन मॉडिफाई कर दें। भाई हमें पता है कि हमारे शरीर में जो सेल्स होते हैं, सेल्स में डीएनए होता है, डीएनए में भाई न्यूक्लियस होता है जहां पर जीन प्रेजेंट होता है, और उसी जीन से हमारा पूरा शरीर बना हुआ है भाई, उसी के आधार पर उसमें जो डाटा है उसी के आधार पर हमारा पूरा शरीर बना हुआ है। तो प्लांट में भी, क्रॉप में भी यही चीज होता है। तो क्रॉप में यही चीज होता है, तो हम क्या करेंगे कि भाई प्लांट जो क्रॉप है उसका हम डीएनए लेंगे, डीएनए में से जीन में हम छेड़छाड़ करेंगे कि भाई जो गुण हमें चाहिए, जो क्वालिटी हमें चाहिए, वो वाला जीन हम वहां पर जाकर के बदल देंगे और हमें वो क्वालिटी मिल जाएगा। तो यही चीज कहता है कि इस प्रकार के सीड को भी हम लोग ले सकते हैं जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है, मतलब जीन के जीन्स को मॉडिफाई किया गया है, वैसे सीड्स का भी यूज कर सकते हैं। तो दो तरीका आपके सामने यहां पर क्या आ गया, पहला तरीका आ गया हाइब्रिडाइजेशन, मतलब क्रॉसिंग करा करके, दूसरा आ गया जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, मतलब कि जिनके जीन को मॉडिफाई किया गया है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें, आगे कहता है कि 4 new varieties of crops to be accepted, it is necessary that the variety produces high yield under different condition that are found in different areas. अब यहां पर यह बात है कि देखो भाई, आपने तो क्या किया, क्रॉसिंग कराया या फिर जेनेटिकली मॉडिफाई करके अच्छा सीड बना दिया जिसमें यील्ड विल्ड बहुत ज्यादा है और बहुत सारी चीजें पर वो अच्छा है, लेकिन क्या हम उसको क्रॉप के रूप में इस्तेमाल कर लेंगे? नहीं, उसके लिए हमें बहुत सारे क्राइटेरिया टेस्ट करने होंगे, बहुत सारी चीजें चेक करनी होंगी कि भाई ये चीज हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो हो रहा है या नहीं हो रहा है, तब हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। तो हमारे लिए क्या क्या क्राइटेरियाज है भाई? क्राइटेरिया में आपका क्या आएगा भाई? Farmer would need to be provided with good quality seeds of a particular variety. मतलब क्या, हमें भाई उस सीड को इतनी क्वांटिटी में बढ़ाना होगा कि फार्मर्स को सफिशिएंट क्वांटिटी में हम लोग प्रोवाइड कर सके। पहला तो चैलेंज ये है कि हमारे पास जो सीड होना चाहिए वो उसका क्वांटिटी बहुत अच्छा, बहुत ज्यादा होना चाहिए। That is the seed should all be of the same variety and germinate under the same condition. ठीक है, आगे यहां पर कहता है कि cultivation practices and crop yield are related to weather, soil quality and availability of water. अब यहां पर देखो कहता है कि हमारा जो खेती जब हम लोग करते हैं तो खेती में कितना हमारा यील्ड होगा वो किस बात के ऊपर डिपेंड करता है? कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस के ऊपर और वो वेदर के ऊपर डिपेंड करता है, सॉइल क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है और वाटर के ऊपर डिपेंड करता है। मतलब कि हमने क्या किया, बहुत अच्छी क्वालिटी का सीड ले लिया, हमने उसको लगा दिया, लेकिन उसको अगर हम पानी नहीं दे तो क्या हमें यील्ड मिलेगा? नहीं मिलेगा। अगर धूप बहुत ज्यादा हो जाए, बहुत गर्मी ज्यादा हो जाए, वो प्लांट सूख जाए तो क्या हमें यील्ड मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप सीड अच्छी क्वालिटी का बना लेंगे तो आपको बहुत अच्छा यील्ड मिल जाएगा, नहीं, उसके लिए बहुत सारे कंडीशंस हैं, जैसे वेदर है, सॉइल क्वालिटी है, मतलब उसमें न्यूट्रिएंट्स वगैरह है या नहीं है, और साथ में वाटर अवेलेबल है या नहीं है। तो ये सारी चीजें भी फैक्टर होती हैं। तो कहता है कि since weather condition such as drought and flood situation are unpredictable, varieties that can be grown in diverse climatic condition are useful. Similarly, varieties tolerant to high soil salinity has been developed. अब यहां पर कहता है कि देखो भाई, हमारे देश में कई सारे तरीके के प्रॉब्लम्स होते हैं जब एग्रीकल्चर किया जाता है। हो सकता है अचानक से सूखा आ जाए या फिर बाढ़ आ जाए या फिर बारिश लगातार हो, धूप न उगे, तो बहुत तरीके के आपको क्लाइमेटिक कंडीशन मिल सकते हैं। तो हमारे लिए वो क्रॉप सबसे अच्छा है जो कि इन सारे क्लाइमेटिक कंडीशंस को झेल सके। हम इंडिया में किसी भी इलाके में ले जाकर के उसको लगा दे, वो अच्छे से उग जाए और कोई प्रॉब्लम ना करे, तब हम उस क्रॉप को यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो क्रॉप हम पूरे देश में यूज करने वाले हैं, किसानों को बहुत बड़े स्तर पर देने वाले हैं, और अगर वो क्रॉप किसी तरीके से फेल करता है तो किसानों की आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो सकती है, उनकी मतलब पूरी कमाई बर्बाद हो सकती है। इसलिए बहुत सारे कंडीशंस, बहुत सारे क्राइटेरिया को ध्यान रख के हम क्रॉप्स का चुनाव करते हैं। समझ गए?
अब यहां पर कुछ फैक्टर्स बात किए गए हैं। कहता है कि some of the factors for which variety improvement is done for, मतलब कि यहां पर जब हम किसी भी वैरायटी को इंप्रूव करने की बात करते हैं, चाहे वो हाइब्रिडाइजेशन के जरिए हो या फिर जेनेटिकली मॉडिफाई करके हो, उसमें क्या क्या चीजें हम लोग ध्यान रखते हैं, क्या हमारा टारगेट होता है, वो चीज यहां पर आपको बताया जा रहा है। सबसे पहले तो हमारा टारगेट क्या है भाई कि हमको हायर यील्ड चाहिए, मतलब कि ज्यादा से ज्यादा अनाज हमको प्राप्त हो जाए, ये हमारा टारगेट है सबसे पहला। मतलब कि हर एकड़ जो क्रॉप का आउटपुट है वो जितना ज्यादा हो सके वो हमारे लिए अच्छा है। दूसरी बात हमारे लिए क्या है इंपॉर्टेंट, इंप्रूव्ड क्वालिटी, मतलब जो क्रॉप है उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब हर क्रॉप के लिए अलग अलग है। मतलब यहां पर यह कहता है कि quality consideration of crop product vary from crop to crop. Her crop के लिए भाई क्वालिटी का मतलब अलग होता है। कैसे? जैसे हम लोग वीट की बात करें तो वीट जो है उसका हम लोग आटा तैयार करते हैं, तो आटा तैयार करते हैं तो इसमें बेकिंग क्वालिटी बहुत अच्छा होना चाहिए ताकि आटा को अच्छे से गूंथा जा सके। तो ये चीज हम लोग कहां ध्यान रखते हैं, वीट में ध्यान रखते हैं। लेकिन जब हम लोग पल्सेस की बात करते हैं, पल्सेस का क्रॉप तैयार करते हैं, तो पल्सेस में क्या अच्छा होना चाहिए? पल्सेस में प्रोटीन क्वांटिटी अच्छा होना चाहिए, क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। तो पल्सेस का जब हम क्रॉप तैयार करेंगे तो वहां पर प्रोटीन के ऊपर हम लोग ध्यान देंगे, बेकिंग के ऊपर हम लोग ध्यान नहीं देंगे। इसी प्रकार से हम लोग देखें ऑयल सीड का जब हम लोग क्रॉप तैयार करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन करेंगे या फिर जेनेटिकली मॉडिफाई करेंगे, तो यहां पर ऑयल क्वालिटी के ऊपर हम लोग ध्यान देंगे, ना तो प्रोटीन के ऊपर ध्यान देंगे, ना ही हम लोग बेकिंग के ऊपर ध्यान देंगे। तो यही चीज है भाई कि, और साथ में जैसे फ्रूट और वेजिटेबल की बात करें तो इनका प्रिजर्वेशन के ऊपर हम ध्यान देंगे कि भाई ज्यादा दिनों तक ये चले, खराब ना हो। तो हर क्रॉप के लिए जो क्वालिटी का मतलब है ना वो अलग अलग होता है, हर क्रॉप के लिए अलग अलग क्वालिटी को टारगेट किया जाता है। इसके बाद यहां पर अगला क्या है, अगला टारगेट हमारा होना चाहिए कि हम लोग बायोटिक और एबायोटिक रेजिस्टेंस जितना ला सकें क्रॉप में वो हमारे लिए अच्छा है। मतलब कि आप एक साइंटिस्ट हैं, आप जा रहे हैं एक क्रॉप को मॉडिफाई करने, जेनेटिकली मॉडिफाई करने, या फिर आप जा रहे हैं हाइब्रिडाइजेशन करवाने, तो आप क्या टारगेट रखिएगा, ये सारा टारगेट रखिएगा। ये ध्यान रखिए कि भाई आपको क्या करना है, हाई यील्ड वाला क्रॉप बनाना है, आपको क्या करना है, प्रोडक्ट की क्वालिटी इंप्रूव करनी है, उसके बाद क्या करना है, बायोटिक और एबायोटिक रेजिस्टेंस होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है crop production can go down due to biotic and abiotic water logging heat stresses under different situation. मतलब यहां पर यह है कि जब हम लोग खेती करते हैं तो कई सारे बायोटिक प्रॉब्लम आ सकते हैं, बायोटिक चैलेंजेस आ सकते हैं और कई सारे एबायोटिक चैलेंजेस आ सकते हैं। जैसे क्रॉप्स में बीमारियां हो सकती हैं, इंसेक्ट लग सकते हैं, नीमाटोड लग सकते हैं, साथ में हमारे जो खेत है वहां पर सूखा आ सकता है, हमारे खेत में सैलिनिटी बढ़ सकती है, हमारे खेत में वाटर लॉगिंग हो सकता है, हीट वेव आ सकता है, कोल्ड आ सकता है, फ्रॉस्ट हो सकता है, इस तरीके के चैलेंजेस आ सकते हैं। तो हमें ऐसा क्रॉप बनाना है जो कि डिजीजेस को भी झेल ले, हीट को भी झेल ले, कोल्ड को भी झेल ले, ड्राउट को भी झेल ले, सैलिनिटी को भी झेल ले, इंसेक्ट को भी झेल ले, सारे प्रॉब्लम्स को झेल ले। जो क्रॉप ऐसा करेगा वो हमारे लिए अच्छा क्वालिटी का क्रॉप है, हाई क्वालिटी क्रॉप है। समझ गए? तो आगे कहता है कि varieties resistance to this stresses can improve crop production. अगर हम क्या करें, इन सब इंप्रूवमेंट को कर लें, इन सब प्रॉब्लम को झेलने वाले इंप्रूवमेंट कर लें, तो हमारा क्रॉप का प्रोडक्शन क्या होगा, बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि भाई खेत में बहुत तरीके के कीड़े मकोड़े होते हैं, बहुत बीमारियां होती हैं जो कि प्लांट्स को भी लग जाती हैं। तो यहां पर क्या है, ये सब चीज होना भी जरूरी है। अब यहां पर एक और चीज है हमारे लिए टारगेट, वो क्या है, चेंज इन मैच्योरिटी ड्यूरेशन। मतलब यहां पर यह है कि भाई देखो, क्रॉप जितना जल्दी उग करके तैयार हो जाए, पक करके तैयार हो जाए, वो हमारे लिए उतना अच्छा है। क्यों अच्छा है भाई? तो इसको पढ़ते हैं। कहता कि the shorter the duration of the crop from sowing to harvesting the more economic is the variety. मतलब क्या, जितना जल्दी क्रॉप का ड्यूरेशन होगा, मतलब लगाने से लेके काटने तक का ड्यूरेशन जितना छोटा होगा, वो क्रॉप हमारे लिए उतना फायदेमंद होगा, उतना सस्ता होगा, या फिर उससे हमें उतना फायदा हो सकता है। कैसे? अब उसका यह मतलब है कि मान लो कि हमारे पास एक साल है, 1 ईयर, 1 ईयर का समय है। अगर हम लोग क्या करें, एक क्रॉप लेते हैं जो कि 4 महीने का समय लेता है, तो हम एक साल में इस प्रकार का कितने क्रॉप उगा सकते हैं, 3 क्रॉप उगा सकते हैं। 4 4 4, 4 मंथ 4 मंथ 4 मंथ, 3 क्रॉप उगा सकते हैं। लेकिन अगर हम ऐसा क्रॉप बना दें जो कि यहां पर 3 महीने में ही तैयार हो जाए, तो हम लोग क्या करेंगे, एक साल में हम लोग क्या करेंगे, 4 क्रॉप उगा लेंगे, 3 मंथ 3 मंथ 3 मंथ 3 मंथ। मतलब कि हमने सिर्फ एक महीना का ड्यूरेशन घटाया और हम लोग 4 बार क्रॉपिंग कर सकते हैं। अब ये रियली पॉसिबल नहीं हो सकता है, कुछ इसमें बहुत चैलेंजेस आएंगे, लेकिन ये इसका मेन टारगेट है। और दूसरा टारगेट ये है कि अगर यहां पर क्रॉप 4 महीने की जगह 3 महीने समय लेता है तैयार होने में, तो हमें 4 महीने की बजाय 3 महीना क्रॉप का ध्यान रखना पड़ेगा, क्रॉप को 3 महीना तक पानी देना पड़ेगा, 3 महीना तक फर्टिलाइजर या फिर और भी चीजें देनी पड़ेंगी, जरूरत की चीजें। इसलिए ड्यूरेशन जितना कम होगा उससे हमको यहां पर उतना इकोनॉमिकली बेनिफिट होगा। मतलब यही चीज कहता है कि short duration also reduces the cost of crop production, uniform maturity makes the harvesting processes easy and reduces losses during harvesting. अब यह भी एक टारगेट है भाई कि हम लोग जब यहां पर देखें कि हम लोग क्रॉप तैयार कर रहे हैं, क्रॉप बना रहे हैं, तो ऐसा क्रॉप होना चाहिए कि सारे क्रॉप के जो सीड हैं, जितने भी सीड हैं, वो एक समय में एक साथ पक करके तैयार हो जाएं। तो एक साथ पकेंगे, पूरा खेत एक बार में तैयार होगा, तो हमारे लिए उसको हार्वेस्ट करना ज्यादा आसानी होगा, हार्वेस्ट करने समय उसका लॉस कम होगा, यह भी हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद चीज है। इसके बाद हमारे सामने है नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है वाइडर एडेप्टेबिलिटी। मतलब कि यहां पर कहता है कि developing varieties of for wider adaptability will help in stabilizing the crop production under different environmental condition. One variety can then be grown under different climatic condition in different areas. मतलब क्या? मतलब कि हम ऐसा क्रॉप बनाएं जिसको कि अलग अलग कंडीशन में अलग अलग जगह पर हम लोग यूज कर सकें। जैसे नॉर्थ इंडिया में यूपी में भी उस क्रॉप को उगाया जा सके और केरल में भी, तमिलनाडु में भी, पंजाब में भी। तो ऐसा क्रॉप जो कि अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन में उग सकता है, तैयार हो सकता है, वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। उससे हमको क्या होगा, सभी इलाकों में सेम क्रॉप को हम लोग यूज करने पाएंगे। इसके बाद आगे क्या है, डिजायरेबल एर्गोनॉमिक कैरेक्टरिस्टिक। अब यहां पर क्या है, यहां पर आपको समझना है कि अलग अलग प्लांट में अलग अलग चीजें रिक्वायर्ड होती हैं। जैसे कि अगर हम लोग वीट की खेती कर रहे हैं तो वीट का प्लांट कितना लंबा है उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। वीट में जो गेहूं उगता है, जो वहां पर जो गेहूं निकलता है उससे हमें मतलब है, जो उसका मतलब फल है वो हमें मतलब है। तो यहां पर यही चीज है कि जैसे जो हमारा गेहूं है, चावल है, या फिर हम लोग पल्सेस जो उगा रहे हैं, तो उसमें हमारा टॉलनेस रिक्वायर्ड नहीं है, टॉलनेस प्रॉपर्टी हमारे लिए कोई मतलब नहीं रखता है। लेकिन अगर हम लोग कोई फॉडर क्रॉप उगा रहे हैं, कोई चारा उगा रहे हैं जानवरों को देने के लिए, उसमें हमें टॉलनेस रिक्वायर्ड है। प्लांट जितना लंबा होगा, बड़ा होगा, उतना हमारे लिए फायदेमंद है, हम उतना चारा जानवरों को खिलाने पाएंगे। तो अलग अलग प्लांट में हमारे लिए एग्रोनॉमिक कैरेक्टर जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं। यही चीज कहता है कि ड्वार्फनेस is desired, मतलब कि यहां पर अगर प्लांट हमारा छोटा होगा, वीट का प्लांट या फिर हमारा राइस का प्लांट या फिर हमारे सीरल का प्लांट जो है छोटा होगा, तो हमारे लिए फायदेमंद है, क्योंकि प्लांट लंबा होने से हमको कोई फायदा नहीं है, वो एक प्रकार का वेस्ट है हमारे लिए। तो प्लांट छोटा होगा तो वो न्यूट्रिशन कम लेगा, कम न्यूट्रिशन में वो आसानी से उगने पाएगा, ये चीज हमारे लिए फायदेमंद है। इसके बाद यहां पर यही चीज कहता है कि thus developing varieties of desired agronomic character help give higher productivity. वही बात है भाई कि हायर प्रोडक्टिविटी हमें मिलता है। क्यों मिलता है भाई? क्योंकि यहां पर जो प्लांट है हमारा वो कम रिसोर्सेज में उग जाएगा, आसानी से उग जाएगा, और जो वेस्ट मटेरियल है वो भी हमारे लिए कम रहेगा। अब यहां पर इसके बाद हमारे सामने नेक्स्ट टॉपिक है, टॉपिक नंबर है 12.1.2, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट।
यहां पर अब हम लोग आगे नर्चरिंग की बात करेंगे। मतलब कि हमने क्या किया, अच्छा सीड चुन लिया, हमने सीड लगा दिया है खेत में, अब हमें उसे नर्चर करना है, उसका ख्याल रखना है, समझ गए। तो यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, ऐसे मेथड की बात करने वाले हैं, साइंटिफिक मेथड की, या फिर ऐसे तरीकों की बात करने वाले हैं जिसका यूज करके या फिर जिस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, क्रॉप के प्रोडक्शन को इंप्रूव कर सकते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर छोटा सा इंट्रो है इस चीज के बारे में, वो चीज आपको जानना जरूरी है, समझना जरूरी है। तो यहां पर क्या क्या रहा है, यहां पर सिंपली यह कह रहा है कि देखो अगर हम इंडिया में देखें तो जैसा कि दूसरे देश में जहां पर की खेती होती है वैसे इंडिया में भी खेती होती है। और इंडिया में चाहे किसी दूसरे देश की बात करें, सभी जगह पर फार्मर्स जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। कुछ स्मॉल फार्मर्स होते हैं, कुछ बड़े फार्मर्स होते हैं। कुछ स्मॉल फार्मर ऐसे होते हैं जिनका फार्म जो होता है वो बहुत ही स्मॉल होता है, और कुछ जो बड़े फार्मर्स होते हैं उनके पास बहुत बड़े बड़े फार्म्स होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा जमीन होती है खेती करने के लिए। इसलिए यहां पर जो अलग अलग फार्मर्स होते हैं उनके पास कम या ज्यादा लैंड है, कम या ज्यादा मनी है, और उनके पास इंफॉर्मेशन कम या ज्यादा है, और साथ में टेक्नोलॉजी भी कम या ज्यादा है। मतलब कोई छोटा किसान है, अगर किसी गांव में छोटी सी जमीन पर कोई किसान खेती कर रहा है, ना तो वो एक ट्रैक्टर यूज करेगा, ना ही हार्वेस्टर यूज करेगा, ना ही जाकर वो अपने खेत में स्प्रिंकलर सिस्टम लगाएगा। वो क्या करेगा, वो छोटी सी अपनी खेत में जो है वो क्या करेगा, किसी ना किसी तरीके से कम टेक्नोलॉजी के साथ वो खेती करेगा। लेकिन कोई किसान है, किसी किसान के पास मान लो 100 एकड़ जमीन है, वो क्या करेगा, बहुत हाई टेक्नोलॉजी के साथ वो खेती करेगा ताकि वो ज्यादा से ज्यादा आउटपुट ले सके। अंतर क्या है? अंतर पहला तो उनके पास जमीन अलग अलग है, दूसरा जो बड़ा किसान है उसके पास पैसा ज्यादा है, वो इन्वेस्ट कर सकता है, छोटे किसान के पास पैसा कम है। साथ में इंफॉर्मेशन का भी अंतर है, जो बड़ा किसान है वो जाता है इंफॉर्मेशन जुटाता है ताकि उसको आउटपुट ज्यादा मिल सके, लेकिन छोटे किसान के लिए जो कि गांव में रह रहा है, छोटे से जमीन पर खेती कर रहा है, उसके लिए ये चीजें उतनी पॉसिबल नहीं है। तो यहां पर यही चीज कहता है कि in short it is the money और the financial condition that allows farmer to take up different farming practices and agricultural technologies. तो भाई बात है कि जो अलग अलग किसान है, कोई भी किसान है, वो अपनी स्थिति के हिसाब से नई नई टेक्नोलॉजीज का यूज करता है, नए नए आपको फार्मिंग प्रैक्टिसेस को यूज करता है। ये चीज आपको ध्यान रखना होगा। मतलब आगे जो यहां पर हम चीजें जानने वाले हैं कि हम लोग साइंटिफिक मेथड यूज कर सकते हैं, हम लोग अच्छा इरिगेशन यूज कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम जानने वाले हैं। वो चीज हर जगह पे यूज नहीं होता है। क्यों यूज नहीं होता है भाई? जो किसान है उसकी कैपेसिटी अलग अलग है। बड़ा किसान इन चीजों में इंप्लीमेंट कर सकता है, लागू कर सकता है, छोटा किसान नहीं कर सकता है। समझ गए? सिंपल यही बात है।
कहता कि there is a correlation between higher input and yields. मतलब कि यहां पर आपको यह समझना होगा कि जो छोटा किसान है उसका यील्ड कम होता है। क्यों कम होता है भाई? क्योंकि वो इन्वेस्ट कम करता है, पैसा कम लगाता है। पैसा वो कम क्यों लगा रहा है? क्योंकि उसके पास पैसा कम है। बड़ा किसान का यील्ड ज्यादा है, क्यों? क्योंकि वो इन्वेस्ट उतना ज्यादा कर रहा है। यही चीज कहता है कि जितना आप इनपुट कीजिएगा उतना ही आपको यील्ड मिलेगा। कहता है आगे, thus the farmers purchasing capacity for input decides cropping system and production practices. मतलब कि किसान के पास पैसा कितना है इन्वेस्ट करने के लिए, साथ में उसके पास जमीन कितना है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, उससे तय होता है कि वो कौन सा क्रॉपिंग तरीका अपनाएगा, क्रॉपिंग सिस्टम अपनाएगा, कैसा वो प्रोडक्शन प्रैक्टिस करेगा, वो हल से खेती करेगा या ट्रैक्टर से करेगा, वो कटाई हाथ से करेगा या फिर हार्वेस्टर से करेगा। ये किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है? उसकी कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है, फाइनेंशियल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। कहता है कि therefore production practices can be at different levels, they include no cost production, low cost production and high cost production. तीनों में क्या अंतर है भाई? तीनों में अंतर यहां पर आपको समझना है। शॉर्ट में यह समझिए कि नो कॉस्ट प्रोडक्शन का मतलब क्या हुआ? मतलब हम लोग किसी भी प्रकार का इनपुट नहीं दे रहे हैं, मतलब ना तो हम लोग हाई यील्डिंग सीड का इस्तेमाल कर रहे हैं, ना ही हम वहां पर फर्टिलाइजर डाल रहे हैं, मतलब पैसे हम लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहे। नेचर की वजह से बारिश के पानी से और पुराना रखा हुआ सीड से जो हमारा खेती हो जाए वो हमारा हो गया भाई नो कॉस्ट हमारा प्रोडक्शन। फिर लो कॉस्ट प्रोडक्शन क्या है? लो कॉस्ट प्रोडक्शन में हम लोग क्या करेंगे? हो सकता है सीड हम लोग अच्छा खासा ले लें और हो सकता है इरिगेशन हम लोग अच्छा लगा दें, मतलब सारी चीजें हम लोग हाई क्वालिटी का यूज नहीं करेंगे, साइंटिफिक नहीं यूज करेंगे। मतलब आप सीड अच्छा ले रहे हैं, इरिगेशन दे रहे हैं, लेकिन आप लोग हार्वेस्टर यूज नहीं कर रहे हैं या फिर ट्रैक्टर यूज नहीं कर रहे हैं, वहां पर आपने फर्टिलाइजर उतना अच्छा नहीं डाला है या फिर आपने पेस्टिसाइड का यूज नहीं किया है, यह हो सकता है। मतलब कुछ चीजों में आप कटौती कर रहे हैं। इसके बाद है high cost production. High cost production का मतलब क्या? आपने HYV seed डाला, मतलब कि एक हाई यील्डिंग सीड डाला, साथ में वहां पर आपने इरिगेशन सिस्टम बहुत अच्छा लगाया हुआ है पैसे लगाकर, साथ में आपने वहां पर पेस्टिसाइड डाला कीटाणुओं को खत्म करने के लिए, बीमारियों को खत्म करने के लिए, पेस्ट को खत्म करने के लिए, आपने वीडीसाइड डाला, फर्टिलाइजर भी डाला, आप मैन्योर भी कंपोस्ट कर रहे हैं, सभी चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं जो भी आपके लिए पॉसिबल है। आपने ट्रैक्टर खरीद लिया है, हार्वेस्टर से अपनी कटाई करते हैं, मतलब सब चीज आप कर रहे हैं, बहुत पैसा इन्वेस्ट करके खेती कर रहे हैं। तो हमारे देश में तीनों प्रकार की खेती होती है और तीनों प्रकार के किसान अवेलेबल हैं। कुछ किसान हैं जिनके पास थोड़ी सी जमीन है, वो नेचर से उनको जो प्राप्त हो जाता है उस पर वो डिपेंडेंट होते हैं, उसी से अपना गुजारा करते हैं। कुछ किसान होते हैं जो कि कुछ पैसा लगा करके आउटपुट लेना चाहते हैं, और कुछ किसान होते हैं जो कि बहुत पैसा इन्वेस्ट करते हैं और बहुत पैसा लगा करके वो चाहते हैं कि उनको आउटपुट मिले।
अब यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, बारी बारी से अलग अलग चीजें हम लोग समझने वाले हैं जो कि एक प्लांट को, एक क्रॉप को उगाने के दौरान हम लोग कर सकते हैं, उसमें उसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए। सबसे पहले यहां पर हम लोग फोकस करने वाले हैं न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट के ऊपर। मतलब आपको यह पता होगा कि आपको यहां पर जिंदा रहने के लिए न्यूट्रिशन जरूरी है, न्यूट्रिएंट्स जरूरी है। उसी प्रकार से जो प्लांट्स हैं उनको भी ग्रोथ के लिए न्यूट्रिएंट्स जरूरी होते हैं। तो उसी न्यूट्रिएंट के ऊपर हम लोग फोकस करेंगे, प्लांट्स के न्यूट्रिएंट्स के ऊपर। तो यहां पर कहता है कि just as we need food for development, growth and wellbeing, plant also require nutrients for growth. कहता है कि हमारे डेवलपमेंट, हमारे वेलबीइंग, हमारे ग्रोथ के लिए हमें क्या चाहिए, फूड चाहिए। उसी प्रकार से जो प्लांट है उनको भी अपना ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए क्या चाहिए होता है भाई, न्यूट्रिएंट चाहिए होता है। भाई प्लांट भी ऑर्गेनिज्म है, उनको भी न्यूट्रिएंट चाहिए। कहता है कि nutrients are supplied to plants by air, water and soil. तो प्लांट्स को न्यूट्रिएंट कहां से मिलता है? या तो एयर से, या तो वाटर से, या तो सॉइल से। तीन तरीके से प्लांट को न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, ठीक है। कहता है कि there are several nutrients which are essential for plant. Air supplies carbon and oxygen, hydrogen comes from water and soil supplies other 13 nutrients to plants. कहता है कि देखो भाई, यहां पर एयर से क्या मिला? एयर से मिला एयर, एयर से मिला कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो कि पानी से मिल गया, ठीक है। इसके साथ ही यहां पर हमारा सॉइल, साथ में सॉइल क्या सप्लाई करेगा? सॉइल हमारे 13 न्यूट्रिएंट्स देगा प्लांट को, जो कि प्लांट को सर्वाइव करने के लिए इंपॉर्टेंट है। मतलब सॉइल से क्या होता है, सॉइल से यहां पर वाटर के जरिए, या फिर आप पढ़िएगा जाइलम फ्लोएम पढ़िएगा, न्यूट्रिशन इन प्लांट्स पढ़िएगा, तो वहां पर ये चीजें आपको बताई गई हैं, आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है, ठीक है। तो यहां पर प्लांट को जो अदर 13 न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं वो कहां से मिलता है? सॉइल से मिलता है, सॉइल से, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि इन 13 न्यूट्रिएंट्स में से कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट हैं जो कि लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं, जो कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है। इन न्यूट्रिएंट्स को कहा जाता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है। वही कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि स्मॉल क्वांटिटी में प्लांट्स को रिक्वायर्ड होते हैं, इनको कहा जाता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। समझ गए? अब यहां पर कौन सा मैक्रो न्यूट्रिएंट है, कौन सा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, यह आपके किताब में दिया गया है। यहां पर यह टेबल देखिए, यहां से कौन कौन सा चीज आपको कहां से मिलता है यह आपको यहां पर दिया गया है। एयर से कार्बन और ऑक्सीजन मिल रहा है, वाटर से हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिल रहा है, इसके बाद सॉइल से मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में क्या है भाई? नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सल्फर है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में क्या है? आयरन है, मैग्नीज है, बोरोन है, जिंक है, कॉपर है, मोलिब्डेनम है, इसके साथ ही क्लोरीन है।
ये सारे न्यूट्रिएंट्स ऐसे हैं जो कि प्लांट को चाहिए अपने सर्वाइवल के लिए, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर कहता है कि deficiency of these nutrients affect physiological process in plant including reproduction, growth and susceptibility to diseases. कहता है कि अगर ये न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं प्लांट्स में तो प्लांट में चांसेस है कि उनका रिप्रोडक्शन अफेक्ट हो सकता है, उनका ग्रोथ अफेक्ट हो सकता है, या उनको कोई बीमारी हो सकती है। To increase the yield the soil can be enriched by supplying this nutrient in the form of manure and fertilizer. अब यहां पर बात है कि इन चीजों की कमी को दूर करने के लिए कि भाई किसी भी प्लांट को जो क्रॉप हम लोग लगा रहे हैं उसको हम चाहते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा उगे, वो हेल्दी प्लांट हो, ज्यादा हमें आउटपुट मिले, तो उसके लिए हमें क्या जरूरी है, ये न्यूट्रिएंट्स का उनको कमी नहीं होना चाहिए। तो उस कमी को दूर करने के लिए या फिर ऐसा कमी ना हो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, प्लांट्स को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं या तो मैन्योर के जरिए या फिर फर्टिलाइजर के जरिए। समझ गए। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो क्वेश्चंस है, what are macronutrient, why are they called macronutrient, how do plant get nutrient, ये सारी दोनों क्वेश्चन आप आसानी से आंसर कर सकते हैं। तो यहां पर अगर हमारे सामने आ जाता है मैन्योर। मैन्योर क्या होता है भाई? मैन्योर एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको हम लोग मैन्योर कहते हैं। मतलब यहां पर जो डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस होते हैं ना, उससे हमारा मैन्योर बनता है। तो यहां पर कहता है कि manure contain large quantities of organic matter and also supplies small quantities of nutrients to the soil. अब यहां पर मैन्योर क्या है, मतलब देखिए कोई एनिमल है वो उसका वेस्ट मटेरियल निकला, जैसे काउ डंक है मतलब गाय का गोबर हो गया, या फिर कोई भी जानवर है, या फिर कोई एनिमल मर भी गया तो वो जब डिके कर जाता है, या कोई प्लांट है उसको हमने गिरा दिया, प्लांट जब डिके कर गया तो हमारा क्या बनेगा, मैन्योर बनेगा। यही चीज यहां पर आप देख सकते हैं, ये यहां पर मैन्योर फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहां पर क्या रखा गया है, यहां पर गोबर रखा गया है, यहां पर घास के पत्ते रखे गए हैं, या फिर और भी कुछ हो सकते हैं, मतलब नेचुरल सब्सटेंस जो कि डेड और डिके हो जाता है ना, उसी से हमारा मैन्योर बनता है। समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर यही चीज कहता है कि manure contains large quantities of organic matter and also supplies small quantity of nutrient to the soil. अब यहां पर और एक चीज आपको वर्ड आ रहा होगा, ऑर्गेनिक मैटर का मतलब क्या है। देखो भाई यहां पर देखो, ऑर्गेनिक मैटर का मतलब है कि एक प्रकार से कार्बन से बना हुआ कंपाउंड्स की यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं। कौन से कार्बन से बने हुए कंपाउंड?
वैसे कंपाउंड जो कि लिविंग बींग्स में पाए जाते हैं, जैसे हमारा शरीर कार्बन से बना हुआ है, प्लांट्स जो हैं कार्बन से बने हुए, मतलब हमारे अर्थ पर जो लाइफ है ना वो कार्बन बेस्ड लाइफ है। तो अगर मेरा शरीर डिके हो जाए, डेड, मैं डेड हो जाऊं, मेरा शरीर डिके हो जाए, तो क्या बन जाएगा? वो कार्बन बेस्ड कंपाउंड बन जाएंगे, जो कि एक प्रकार से क्या होंगे, ऑर्गेनिक मैटर जिनको कि कहा जाएगा। और यही मैन्योर जो होता है इसमें ऑर्गेनिक मैटर होता है। क्यों भाई? क्योंकि ये किस चीज से बन रहा है? गाय के गोबर से बन रहा है, या फिर किसी भी एनिमल वेस्ट से बन रहा है, प्लांट वेस्ट से बन रहा है। प्लांट वेस्ट मतलब क्या, कोई प्लांट था उसको हमने गिरा दिया, वो मर गया, तो वो डिके हो गया, तो वो क्या बन गया, वो मैन्योर बन गया। और इसमें क्या है, ऑर्गेनिक मैटर है और साथ में न्यूट्रिएंट्स भी है। न्यूट्रिएंट कहां से है भाई? तो भाई कोई प्लांट है उसका पूरा शरीर किस चीज से बना हुआ है? न्यूट्रिएंट्स जो उसको मिले हैं उसी से बना है। मेरे शरीर में क्या है भाई? प्रोटीन है, विटामिन है, फैट है, सब चीज है, भर भर के न्यूट्रिएंट्स है। तो शरीर जब डिके होगा, कोई ऑर्गेनिज्म मर जाएगा, वो डिके जब होगा तो वो भी जो उसके शरीर में न्यूट्रिएंट्स है कहां जाएंगे? सॉइल में जाएंगे। तो यहां पर इसी वजह से जो मैन्योर होता है वो सॉइल का न्यूट्रिएंट्स भी प्रोवाइड करता है। कहता है कि manure is prepared by the decomposition of animal excreta and plant waste. कहता है कि मैन्योर कैसे बनाया जाता है, तो मैन्योर बनता है जब एनिमल एक्सक्रीटा और साथ में प्लांट वेस्ट को हम लोग डिकम्पोज करते हैं तो हमारा मैन्योर तैयार होता है। आगे कहता है कि manure helps in enriching soil with nutrients and organic matter and increasing soil fertility. अब यहां पर मैन्योर हमारे लिए फायदेमंद क्यों है? फायदेमंद इसलिए है क्योंकि मैन्योर की वजह से ऑर्गेनिक मैटर प्लांट सॉइल में बढ़ता है। सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर बढ़ने से हमें क्या फायदा होता है? सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर बढ़ने से हमें बहुत तरीके के फायदे होते हैं। जैसे जो सॉइल है उसमें वाटर रिटेंशन कैपेसिटी बढ़ जाती है, वो ज्यादा वाटर को होल्ड कर सकता है। वह ऑर्गेनिक मैटर होने की वजह से न्यूट्रिएंट्स भी सॉइल में बढ़ जाते हैं, तो प्लांट वहां पर जल्दी ग्रोथ कर पाता है। और भी बहुत तरीके के फायदे होते हैं, समझ गए। आगे कहता है कि the bulk of organic matter in manure helps in improving the soil structure. Soil के स्ट्रक्चर, सॉइल की क्वालिटी, सॉइल का टेक्सचर को इंप्रूव करने में भी मदद करता है। This involves increasing the water holding capacity in sandy soil. Sandy soil जो बलुई मिट्टी होती है, मतलब ऐसी मिट्टी जहां जिसमें बालू जैसा स्ट्रक्चर आपको मिलेगा, वहां पर अगर मैन्योर ऐड किया जाए तो उस मिट्टी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। इन क्लेई सॉइल, जो क्लेई सॉइल होता है उसमें यहां पर आपको जब ऑर्गेनिक मैटर डाला जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर अच्छी क्वांटिटी में हो जाएगा, तो उसमें ड्रेनेज अच्छा होता है और उसमें वाटर लॉगिंग का प्रॉब्लम नहीं होता है। यहां पर क्लेई सॉइल जब आप देखिएगा तो उसमें आपको वो एक कीचड़ जैसा, गाद जैसा बना देगा, तो वो क्या करता है, पानी को बहने नहीं देता है। लेकिन अगर उसमें हम लोग ऑर्गेनिक मैटर ऐड कर देते हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो एक प्रकार से उसमें ड्रेनेज अच्छा होगा, वाटर आसानी से फ्लो करने पाएगा, वाटर लॉगिंग का हमें प्रॉब्लम नहीं होगा। समझ गए। अब यहां पर कहता है कि in using manure we use biological waste material which is advantageous in protecting In protecting our environment from excessive use of fertilizer. अब यहां पर कहता है कि देखो यहां पर हम लोग जब मैन्योर यूज करते हैं तो यहां पर एक प्रकार से बायोलॉजिकल चीजें यूज करते हैं और इससे हमें हमारे एनवायरमेंट को भी फायदा होता है। मतलब मैन्योर को यूज करने से हमारा एनवायरमेंट में क्वालिटी एनवायरमेंट का बढ़ता है। क्यों? क्योंकि मैन्योर यूज करेंगे तो वो सारा चीज क्या है, ऑर्गेनिक मैटर है। तो भाई ऑर्गेनिक मैटर यूज करने से हमें कोई नुकसान नहीं है। लेकिन जब फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो फर्टिलाइजर क्या है, एक प्रकार के केमिकल न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि हम लोग आर्टिफिशियली प्लांट को देते हैं। तो फर्टिलाइजर यूज करने से हमारे नेचर को नुकसान होता है, सॉइल की क्वालिटी खराब होती है और तरीके तरीके के प्रॉब्लम्स होते हैं, वाटर पॉल्यूशन होता है, बहुत चीजें होती हैं। तो यहां पर फर्टिलाइजर यूज करना उतना बेहतर नहीं है एनवायरमेंट के हिसाब से, लेकिन मैन्योर यूज करने से हमें बहुत ही फायदा है। आगे कहता है using biological waste material is also a way of recycling farm waste. कहता है कि अगर हम लोग बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल यूज करते हैं तो उससे हमारे लिए यह भी फायदा है कि जो हमारे पास फार्म वेस्ट है, जैसे कि गाय का गोबर बहुत सारा हो गया, तो उसका एक तरीके से हम लोग ठिकाना उसको लगा सकते हैं, उसको जगह पर पहुंचा दिया, वो हमारे लिए साफ सफाई का भी काम हो गया। समझ गए? कहता है कि based on the kind of biological material used manure can be classified as, मतलब किस प्रकार का बायोलॉजिकल मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं इस हिसाब से मैन्योर को हम लोग क्लासिफाई कर सकते हैं अलग अलग कैटेगरी में। जैसे पहला है compost and vermi compost manure. इसमें क्या है भाई, इसमें यहां पर कहता है कि the process in which farm waste material like livestock excreta, cow dung मतलब गाय का गोबर, vegetable waste, animal refuse, domestic waste, sewage water straw, eradicated weeds etcetera is decomposed in pits is known as composting. मतलब यहां पर क्या हुआ, हमने ये सारी चीजें ली, मतलब क्या लिया, गाय का गोबर लिया या कोई और जानवर है उसका गोबर ले लिया, साथ में वेजिटेबल सब्जियां वगैरह या फिर कुछ भी है हमारे पास अवेलेबल जो हम खाते हैं उसका वेस्ट मटेरियल है। इसके अलावा एनिमल रिफ्यूज है, डोमेस्टिक वेस्ट है या फिर सीवेज वाटर है, ये सारी चीजों को हमने जमा किया, उसको हमने क्या किया, डिकम्पोज कर दिया पिट्स में रख करके, तो वो हमारा क्या बन गया, वो हमारा हो गया कंपोस्टिंग। और इस प्रकार से हमारा बनता है कंपोस्ट। ठीक है, कंपोस्ट क्या हुआ आपका, ये वाला आपका मैन्योर हो गया। ये क्या है, ये हमारा कंपोस्ट तैयार हो रहा है। ये तो ओपन में रखा हुआ है, लेकिन इसको हम लोग जनरली पिट में, मतलब एक प्रकार का गड्ढा जैसा आकृति बनाकर या फिर कंटेनर में हम लोग रख करके इसको क्या करते हैं, डिकम्पोज करते हैं, तो हमारा बनता है कंपोस्ट। ठीक है, अब कंपोस्ट में क्या होगा भाई, ऑर्गेनिक मैटर काफी ज्यादा होगा और साथ में न्यूट्रिएंट्स भी काफी ज्यादा होंगे। अब यहां पर बात है वर्मी कंपोस्ट क्या होता है। वर्मी कंपोस्ट वही चीज है, कंपोस्ट है, लेकिन उसमें थोड़ा सा चेंज है। चेंज क्या है, चेंज ये है कि हम लोग यहां पर डिकम्पोजिशन के लिए हम लोग अर्थवॉर्म्स का इस्तेमाल करेंगे। अगर हम लोग अर्थवॉर्म्स का इस्तेमाल करके यहां पर डिकम्पोजिशन करवा रहे हैं तो यहां पर हम लोगों का यह बनेगा वर्मी कंपोस्ट। अब बोलेगा अर्थवॉर्म का क्यों? क्योंकि अर्थवॉर्म जो है वो इस वेस्ट मटेरियल को, जो हमारा वेस्ट मटेरियल निकला उसको डिकम्पोज करके एक प्रकार का हाई क्वालिटी मैन्योर तैयार कर देता है। तो यहां पर आप देखिए, ये हमारा हो गया वर्मी कंपोस्ट। इसमें क्या है अंतर? अंतर यही है कि यहां पर हम लोगों ने डिकम्पोजिशन के लिए क्या यूज किया है, अर्थवर्म का इस्तेमाल किया है, और ये हमारे लिए डिकम्पोजिशन का काम करेगा और थोड़ा फास्ट काम करेगा। तो ये हमारा क्या हो गया, वर्मी कंपोस्ट हो गया। अब इसके बाद हमारे सामने है दूसरा प्रकार का मैन्योर, ये है ग्रीन मैन्योर। अब ग्रीन मैन्योर क्या होता है? कुछ नहीं होता है, सिंपल सा प्लांट की यहां पर बात हो रही है कि जो वेस्ट मटेरियल प्लांट है या फिर कोई छोटा मोटा प्लांट है उसकी बात हो रही है। कहता है कि prior to sowing of the crop seeds, some plant like sun hemp और guar are grown and then mulched by plowing them into the soil. These green plant thus turn into green manure which help in enriching the soil in nitrogen and phosphorus. कहता है कि देखो, हमें पता है खेती करना है, लेकिन खेती करने से पहले हम लोग कुछ छोटा मोटा क्रॉप उगाएंगे। जैसे कि यहां पर नाम दिया गया है आपको, यहां पर गोर का नाम दिया गया है या फिर सन हेम्प है, इसको हमने उगाया, ठीक है, और उसको हमने प्लाव कर दिया, उसके ऊपर हल चला दिया और उसको क्या कर दिया, मिट्टी में मिला दिया। जैसे यहां पर देखो, यहां पर क्या हुआ, यहां पर खेत इस प्रकार का खेत लगाया गया था, उसको हमने प्लांट को उगाया। किस लिए उगाया? इसीलिए उगाया ताकि इसको बाद में हम लोग मिट्टी में ही मिला दें, इसको हल चला करके प्लांट को मार करके मिट्टी में ही मिला दें। क्यों मिला दे भाई? क्योंकि ये प्लांट जब मिट्टी में मिल जाएगा तो एक प्रकार का ग्रीन मैन्योर बना देगा, और ये प्लांट मिट्टी में हमारा फास्फोरस और साथ में नाइट्रोजन का क्वांटिटी बढ़ा देगा। समझ गए? तो ये हमारा होता है ग्रीन मैन्योर। समझ गए? अब यहां पर आगे हमारे सामने फर्टिलाइजर्स। अब फर्टिलाइजर क्या होता है ये तो एक प्रकार से आप समझते होंगे, क्योंकि बहुत आपने इसका नाम भी सुना होगा और इसको बहुत ज्यादा यूज भी किया जाता है। फर्टिलाइजर क्या है? ये एक प्रकार का केमिकल है जिसका यूज करके प्लांट्स को हम लोग न्यूट्रिएंट्स देने का काम करते हैं। सिंपली कहिए तो जो प्लांट को न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, नाइट्रोजन चाहिए होता है, फास्फोरस चाहिए होता है, पोटेशियम चाहिए होता है, इस प्रकार के न्यूट्रिएंट्स को डायरेक्टली केमिकली प्रोड्यूस करके हम लोग क्या करते हैं, जमीन में डाल देते हैं और प्लांट्स उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। समझ गए? तो कहता है कि fertilizers are commercially produced plant nutrients. Fertilizer supply nitrogen, phosphorus and potassium. They are used to ensure good vegetative growth, giving rise to healthy plants. Fertilizer are a factor in higher yield of high cost farming. क्या है फर्टिलाइजर? फर्टिलाइजर एक प्रकार का केमिकल है जो कि डायरेक्टली प्लांट्स को नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम देने के लिए यूज किया जाता है। और ये क्यों किया जाता है? ताकि हम जल्दी, जैसे आज मुझे खेती करना है, मतलब अभी मैं खेती कर रहा हूं और अगले 2 महीने में मुझे आउटपुट चाहिए। अब तुरंत मैं जाकर मिट्टी की क्वालिटी तो नहीं बढ़ा सकता हूं, मिट्टी में नाइट्रोजन का मात्रा नहीं बढ़ा सकता हूं, फास्फोरस का क्वांटिटी नहीं बढ़ा सकता हूं, तो मैं क्या करूंगा, फर्टिलाइजर का यूज करूंगा। अपना खेती मैंने लगा दिया, बीज लगा दिया और मैं फर्टिलाइजर डाल दिया। फर्टिलाइजर डालने से क्या हुआ, वहां पर मिट्टी में मेरा फास्फोरस भी आ गया, फास्फोरस के साथ पोटेशियम भी आ गया, नाइट्रोजन भी आ गया, और मेरा प्लांट अच्छे से ग्रो कर गया, क्योंकि उसको जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए थे वो उसको अच्छी क्वांटिटी में मिल गए। तो इसीलिए हम लोग यहां पर फर्टिलाइजर का यूज करते हैं। अब यहां पर कहता है कि fertiliser should be applied carefully in terms of proper dose, time and observing pre and post application precaution for their complete utilization. अब यहां पर बात है कि हम लोग अगर फर्टिलाइजर का यूज कर रहे हैं तो इसको हमें केयरफुली यूज करना होगा और जितना डोज रिक्वायर्ड है उतना देना होगा, जब देना है उतना ही देना होगा, उसको देने और पहले के बाद क्या होता है ये हमें ध्यान रखना होगा। क्यों ऐसा क्यों करना होगा? ऐसा इसलिए करना होगा क्योंकि फर्टिलाइजर्स जो हैं वो एक प्रकार के केमिकल्स हैं, समझ गए। अगर हम लोग ज्यादा क्वांटिटी में देते हैं तो वो सॉइल को एक प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं, और साथ में अगर वो पानी के साथ मिलकर के जब बह जाते हैं तो ये एक प्रकार से हमारा वाटर पॉल्यूशन का भी काम करते हैं, समझ गए। और यहां पर यह चीज जनरली होता ही है कि जो किसान होते हैं वो जब फर्टिलाइजर डालने जाते हैं वो ज्यादा क्वांटिटी में डाल देते हैं, और जब वो खेत में पानी देते हैं तो पानी भी बहुत ज्यादा हो जाता है, तो उससे जो फर्टिलाइजर है वो वाटर के साथ मिलकर के वाटर पॉल्यूशन क्रिएट कर देता है, वाटर पॉल्यूशन उस इलाके में हो जाता है, समझ गए। आगे यहां पर देखें तो कहता है कि also as we have seen in the previous chapter, continuous use of fertilizer in an area can destroy soil fertility because the organic matter in the soil is not replenished and microorganism in the soil are harmed by the fertilizers used. अब यहां पर एक टर्म आपको देखने को मिला in the previous chapter, previous chapter यहां पर है ही नहीं, समझ गए, क्योंकि प्रीवियस चैप्टर जो था वो डिलीट हो चुका है आपके सिलेबस से, तो ये वाला वर्ड आपको ध्यान नहीं रखना, ये आउटपुट एकदम निकाल दीजिए, ये गलती से छोड़ दिया है ncert, ठीक है। तो यहां पर क्या कह रहा है भाई, यहां पर कह रहा है कि अगर हम लोग फर्टिलाइजर को किसी एरिया में किसी जमीन पर लगातार यूज करें, कंटिन्यूअस यूज करें, तो वो सॉइल की फर्टिलिटी भी खराब कर देता है, सॉइल की फर्टिलिटी को खत्म कर देता है। क्यों? क्योंकि यहां पर सॉइल में जो ऑर्गेनिक मैटर है वो रिप्लेनिश नहीं होगा। क्यों? क्योंकि फर्टिलाइजर जब हम डालते हैं तो उससे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं सॉइल में वो हार्म हो जाते हैं, मर हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। और माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही सॉइल में फर्टिलिटी को मेंटेन रखने का या फिर बढ़ाने का काम करते हैं। और जब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म खत्म हो जाएंगे तो सॉइल में फर्टिलिटी बढ़ेगी नहीं और साथ में सॉइल की क्वालिटी भी खराब होगी, और इस वजह से क्या होगा, सॉइल जो है हमारे लिए आगे यूज लायक नहीं रहेगा। कहता है कि short term benefit of using fertilizers and long term benefit of using manure for maintaining soil fertility have to be considered while aiming for optimum yield in production. कहता है कि देखो अगर हमें ज्यादा प्रोडक्शन चाहिए तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि जो फर्टिलाइजर है वो हमें शॉर्ट टर्म में ज्यादा बेनिफिट देता है, लेकिन जो मैन्योर है वो हमारे सॉइल की क्वालिटी को रिटेन करने में मदद करता है और सॉइल की क्वालिटी को लॉन्ग टर्म तक बनाए रखने में मदद करता है। इसलिए जब भी हमें हाई यील्ड चाहिए उस समय हमें फर्टिलाइजर और मैन्योर का मिक्सचर या फिर दोनों में से जो भी यूज करना हो उसको सोच समझ करके सही क्वांटिटी में यूज करने पर ही हमें प्रॉपर आउटपुट मिल सकता है। आगे कहता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग। अब यहां पर ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में बात किया जा रहा है, तो भाई ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है यह आपको समझना है। कहता है कि organic farming is a farming system with minimal और no use of chemicals as fertilizer, herbicide, pesticide, etc., and with a maximum input of organic manure, recycled farm waste, use of bioagents such as culture of blue-green algae in preparation of biofertilizer, neem leaves or turmeric specifically in grain storage as biopesticide, with healthy cropping system, mixed cropping, intercropping and crop rotation. ठीक है, अब यहां पर बात है ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है। सिंपल सी बात है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग एक प्रकार का ऐसा फार्मिंग है जहां पर हम लोग केमिकल्स का यूज कम से कम करते हैं, मतलब लगभग ना, एकदम एकदम ना करें, या फिर अगर कर रहे हैं तो मिनिमम एकदम करें। तो अगर हम ऐसी खेती करते हैं जहां पर हम लोग फर्टिलाइजर नहीं डालें, जहां पर हम लोग हर्बिसाइड नहीं डालें, पेस्टिसाइड नहीं डालें, या फिर किसी भी प्रकार के केमिकल का यूज ना करें, तब हमारा क्या होगा, तब हमारा ऑर्गेनिक फार्मिंग होगा। तो यहां पर हम लोग यूज क्या करेंगे, यहां पर हम लोग यूज करेंगे ऑर्गेनिक मैन्योर का यूज करेंगे, रिसाइकल्ड फार्म वेस्ट का यूज करेंगे, मतलब कि कंपोस्ट वगैरह का यूज करेंगे, या फिर जो बायो फर्टिलाइजर बनाया जाएगा, मतलब कि एक प्रकार से डिकम्पोजिशन के द्वारा, उसमें हम लोग ब्लू ग्रीन अलगी जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज करेंगे। इसके साथ ही जब हम लोग ग्रेन स्टोरेज करेंगे तो वहां पर लीव्स, नीम के पत्ते या फिर हल्दी का इस्तेमाल करेंगे पेस्टिसाइड के रूप में। मतलब कि यहां पर केमिकल हमें यूज नहीं करना है, जो कि नेचुरल चीज है उसी का यूज करके हम लोग यहां पर खेती करेंगे ताकि हम लोग यहां पर अपना आउटपुट बढ़ा सके। और साथ में यहां पर अच्छा क्रॉपिंग पैटर्न हम लोग यूज करेंगे, जैसे कि mix cropping, intercropping, crop rotation को हम लोग यूज करेंगे। अब ये तीनों क्या होते हैं अभी हम लोग नीचे पढ़ने वाले हैं। आगे कहता है कि these cropping system are beneficial in insect pest and weed control beside providing nutrients. तो बहुत तरीके से इनके फायदे हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने आ जाता है इरिगेशन। इरिगेशन की हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं, क्योंकि भाई हमें आउटपुट ज्यादा चाहिए तो प्लांट को पानी भी देना होगा ज्यादा, क्योंकि प्लांट बहुत पानी खोजता है खेती के दौरान, समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़े तो इरिगेशन में क्या कहता है, कहता है कि most agriculture in India is rainfed, that is the success of crops in most area is dependent on the timely monsoon and sufficient rainfall spread through most of the growing season.
सिंपल सी बात है कि देखो भैया, इंडिया में जो खेती का सीजन है वो आपका मानसून सीजन है। मतलब कि जो खेती होता है वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है? मानसून के ऊपर डिपेंडेंट है, क्योंकि इंडिया में जो बारिश आता है वो मानसून की वजह से आता है। तो यहां पर बात है कि मानसून अच्छा होगा तो हमारे इलाके में बारिश अच्छी होगी, बारिश अच्छी होगी तो भाई पानी अच्छा होगा, पानी अच्छा होगा तो खेती अच्छा होगा। तो यहां पर यही चीज कह रहा है कि इंडिया में एग्रीकल्चर किस प्रकार का है? रेन फेड है, मतलब हम लोग खेती करने के लिए बारिश के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। और यहां पर बारिश होगा नहीं होगा या फिर खेती होगा या नहीं होगा, किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है? मानसून के ऊपर। कि मानसून अगर देर से आया तो हमको प्रॉब्लम, मानसून पहले आ गया तो प्रॉब्लम, समय से आएगा तब हमारे काम का, जितना पानी चाहिए उतना खेती होगा तब हमारे काम का, ज्यादा हो गया तो नुकसान, कम हो गया तो नुकसान। तो तरह तरह के कंडीशन है। इस वजह से नेचर के ऊपर डिपेंड होने पर ना हमें बहुत नुकसान होता है, हमारे क्रॉप्स बहुत बार खराब भी हो सकते हैं, समझ गए। आगे कहता है कि hence poor monsoon cause crop failure. जब मानसून खराब होता है, मतलब खराब होने का मतलब बारिश जितनी होनी चाहिए उससे कम बारिश हुई है, तब हमको क्रॉप फेलियर का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। Ensuring that the crops get water at the right stage during their growing season can increase the expected yield of any crop. कि अगर हम ये ध्यान रखें, अगर किसी तरीके से हम लोग व्यवस्था कर लें कि जो क्रॉप हमने लगाया है उसको जिस समय पर पानी चाहिए उस समय पर अगर हम लोग पानी प्रोवाइड कर दे सही क्वांटिटी में, तो यहां पर हमारा जो क्रॉप है उसका यील्ड काफी बढ़ सकता है, क्योंकि क्रॉप को ग्रोथ के लिए वाटर बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड होता है, बहुत सही मात्रा में रिक्वायर्ड होता है। कहता कि therefore many measures are used to bring more and more agricultural land under irrigation. इसलिए बहुत तरीके के बहुत चीजें अपनाई जाती हैं सरकार द्वारा या फिर लोगों द्वारा, ताकि ज्यादा से ज्यादा जमीन पर हम लोग इरिगेशन पहुंचा सकें। या तो ट्यूबवेल लगा दिया जाए, या फिर नहर बनवा दिया जाए, या फिर पाइपलाइन बिछा दिया जाए, कुछ भी करके खेत में पानी डालो ताकि जो अनाज है हमारा वो अच्छे से उग जाए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि India has a wide variety of water resources and highly varied climate. Under such conditions, several different kind of irrigation system are adopted to supply water to agricultural land depending on the kind of water resources available. अब यहां पर बात यह है कि देखो कहता है कि इंडिया में क्या है, बहुत वैरायटी के वाटर रिसोर्सेज हैं और बहुत तरीके के क्लाइमेट हैं, और हर एक क्लाइमेट में हर एक इलाके में अलग अलग कंडीशन है। तो अलग अलग कंडीशन में इरिगेशन सिस्टम को पहुंचाने के लिए, पानी को पहुंचाने के लिए कई प्रकार के आपको इरिगेशन सिस्टम लगाए जाते हैं। कहीं पर कुआं बनाया जाता है, कहीं पर आपको तालाब बनाया जाता है, कहीं पर आपको नदियों से नहर निकाला जाता है, बहुत तरीके की चीजें अपनाई जाती हैं। तो यहां पर उसमें से कुछ एग्जाम्पल हम लोग देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। जैसे यहां पर सबसे पहले हमारे पास क्या है, वेल्स, कुआं। तो आज के कई साल पहले तक, मतलब आज के 100-200 साल पहले क्या होता था कि भाई किसी भी गांव में अगर पानी चाहिए होता था तो सबसे अच्छा क्या तरीका था, कुआं होता था। और ये कुआं जो था वो खेती में भी बहुत ज्यादा यूज होता था, आज भी बहुत इलाकों में यूज होता है। कहता है कि wells, there are two types of wells, पहला डग वेल और दूसरा ट्यूबवेल। डग वेल मतलब जो कुआं आपको जिसको खोदा जाता है, इतना बड़ा सा एकदम उसका मुंह होता है, वो हमारा डग वेल हो गया। और ट्यूबवेल क्या हो गया भाई, ट्यूबवेल हमारा होता है जो बोरिंग होता है ना, जो इतना पतला सा पाइप लगाया जाता है जमीन के अंदर काफी नीचे तक डाला जाता है, वो हमारा ट्यूबवेल होता है। समझ गए। डग वेल में क्या होता है, डग वेल में हम लोग वाटर कलेक्ट करते हैं बियरिंग स्ट्राटा से, मतलब कि जमीन के कुछ नीचे, कुछ फीट नीचे, कुछ सौ, कुछ 20 30 50 फीट नीचे तक एक लेयर होता है जहां पर वाटर अवेलेबल होता है। तो वहां पर पानी उस लेयर से जमा किया जाता है जिससे कि पानी निकाला जाता है, ये कुआं होता है। लेकिन ट्यूबवेल क्या होता है, जो बोरिंग हम लोग करते हैं, ट्यूबवेल बनाते हैं, वो बहुत नीचे 100 फीट, 200 फीट, 300 फीट नीचे तक जाता है, जहां से हम लोग पानी निकालते हैं। मतलब जमीन के नीचे ग्राउंड वाटर बहुत नीचे अवेलेबल है, वहां से हम लोग वाटर एक्सट्रैक्ट करते हैं। From these well water is lifted by pumps for irrigation. Pump का यूज करके हम लोग इरिगेशन करते हैं। इसके बाद दूसरा हमारा है कैनल, मतलब नहर की बात हो रही है। बहुत सिंपल सिंपल चीजें हैं यहां पर। तो नहर की बात करें तो नहर क्या है भाई, इरिगेशन, बहुत एक्सटेंसिव इरिगेशन सिस्टम है भाई। नदी में से आपका एक नहर निकाला जाता है जो कि बहुत दूर के इलाकों के खेतों में पानी देने के लिए यूज किया जाता है। और यहां पर कैनल्स जो है, यही चीज कहता है कि कैनल्स कहां से पानी लेते हैं, वो रिजर्वायर से या फिर नदियों से लेते हैं। और जो मेन कैनल होता है उसको फिर ब्रांच कैनल में डिवाइड कर दिया जाता है और उसमें से फिर डिस्ट्रीब्यूटरीज निकाल दी जाती हैं ताकि खेतों में पानी पहुंचाया जा सके। तो ये चीजें तो हो गई कैनल के बारे में। अब इसके बाद आगे बढ़े तो आगे यहां पर रिवर लिफ्ट सिस्टम है। तो कहता है कि जिन इलाकों में कैनल फ्लो बहुत अच्छा नहीं होता है या फिर इरेगुलर होता है, उन इलाकों में लिफ्ट सिस्टम का यूज किया जाता है। यहां पर वाटर को डायरेक्टली रिवर से उठाया जाता है और वहां पर एक प्रकार से नदियों तक पहुंचाया, खेतों तक पहुंचाया जाता है। और ये कहां होता है, तो नदी के आसपास के जो इलाके होते हैं वहां पर ये रिवर लिफ्ट सिस्टम यूज किया जाता है। इसके बाद है tanks. These are small storage reservoir, छोटे छोटे रिजर्वायर बना दिए जाते हैं जहां पर वाटर को स्टोर किया जाता है, ताकि मतलब जो रन ऑफ वाटर होता है, मतलब जो एक प्रकार से जहां पर पानी जो बह बह कर आता है ना, उसको स्टोर करने के लिए टैंक्स वगैरह यूज होते हैं। तो आगे यहां पर देखें तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि fresh initiative for increasing the water available for agriculture include rain water harvesting, water shed management. This involves building small check dam which led to an increase in ground water level. The check dam stop the rain water from flowing away, also reduces soil erosion. अब यहां पर कहता है कि आज के समय में जो व्यवस्था है हमारे देश में, उसमें कुछ कुछ नई चीजें डाली जा रही हैं, जैसे चेक डैम बनाया जा रहा है। तो चेक डैम की मदद से क्या किया जाता है, पहला तो एक प्रकार का रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाया जाता है कि भाई जब बारिश हुई, पानी बहने लगा तो उस वाटर को क्या करो, स्टोर कर लो, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करो, वाटर शेड मैनेजमेंट करो कि पानी जो फ्लो कर रहा है, खेत पर गिरा, खेत से फ्लो करने लगा, उसको स्टोर करो। और इससे क्या होगा, इससे पहला तो हम लोग रेन वाटर को रोकने पाएंगे, स्टोर करने पाएंगे, और दूसरा साथ में सॉइल इरोजन को भी रोकने में मदद मिलेगा। अब यहां पर आगे बढ़े तो हमारे सामने थर्ड टॉपिक आता है। थर्ड टॉपिक क्या है भाई, क्रॉपिंग पैटर्न। क्रॉपिंग पैटर्न की हम लोग बात करने वाले हैं कि भाई किस प्रकार से हम लोग बीज को लगाएं, उसका पैटर्न क्या होना चाहिए सीड्स को लगाने का, वो चीज समझने वाले हैं। कहता है कि different ways of growing crop can be used to give maximum benefit. हम लोग अलग अलग तरीके से क्रॉप लगा सकते हैं ताकि हमको ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट मिले। अब यहां पर सबसे पहले आपके सामने है mixed cropping. Mixed cropping simple है, इसमें क्या है भाई, हम लोग दो या फिर दो से ज्यादा क्रॉप्स को एक साथ एक ही जमीन पर लगा देते हैं और यहां पर हमारा कोई डेफिनेट पैटर्न नहीं होता है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा मिक्स्ड क्रॉपिंग हो गया। जैसे वीट और ग्राम को एक साथ हमने लगा दिया, वीट और मस्टर्ड को एक साथ हमने लगा दिया, ग्राउंड नट और सनफ्लावर को एक साथ हमने लगा दिया, तो ये हमारा मिक्स्ड क्रॉपिंग है। हमने क्या किया, एक खेत लिया, उसमें हमने वीट भी लगा दिया, ग्राम भी लगा दिया, वीट भी लगा दिया, मस्टर्ड भी लगा दिया, ग्राउंड नट लगा दिया, सनफ्लावर लगा दिया। अब इससे क्या फायदा होता है, मिक्स्ड क्रॉपिंग करने से क्या फायदा है? सबसे पहला तो बात है कि हमारा रिस्क कम हो जाता है। मान लो कि कुछ हुआ, वीट का क्रॉप खराब हो गया, लेकिन वीट का क्रॉप खराब हुआ तो वहां पर हमारा ग्राम का भी क्रॉप था, तो ग्राम के क्रॉप को काटकर हम उसको बेच लेंगे, हमको पैसा मिल जाएगा, हमें फायदा हो जाएगा। मतलब खेत का आउटपुट जो था वो जीरो नहीं होगा, जो किसान है उसको कुछ ना कुछ फायदा हो जाएगा, समझ गए। और साथ में यही चीज कहता है कि some insurance against failure of one of the crops. Mix cropping का यह फायदा है कि भाई हमारा एक क्रॉप फेल कर गया या फिर खराब हो गया तो दूसरे क्रॉप हमारा बचा हुआ रहेगा, वो टिका हुआ रहेगा। अब यहां पर देखिए इसी के साथ एक दूसरा क्रॉपिंग है, दूसरा पैटर्न है, ये पैटर्न है हमारा इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग यहां पर क्या होता है, इंटरक्रॉपिंग भी मिक्स क्रॉपिंग के जैसा ही है। यहां पर दो या दो से ज्यादा क्रॉप्स को एक साथ एक ही फील्ड पे हम लोग उगाते हैं, लेकिन अंतर क्या है, इंटरक्रॉपिंग में हम लोग डेफिनेट पैटर्न का यूज करते हैं, समझ गए। तो यहां पर अगर मैं आगे दिखाने से पहले थोड़ा सा पढ़ा देता हूं ताकि आपको क्लियर समझ में आए। A few row of one crop alternate with few row of second crop, for example soybean plus maize, finger millet plus cowpea, ये आपका उदाहरण है। मतलब यहां पर देखिए ये हमारा क्या है, इंटरक्रॉपिंग है। इंटरक्रॉपिंग में हमने क्या किया है, हमने एक यहां पर फसल लगाया, फिर यहां पर हमने दूसरा फसल लगाया, ये तीसरा, ये चौथा, ये एक पैटर्न हमारा है जिसमें कि हम लोग क्या कर रहे हैं, यहां पर खेती कर रहे हैं। ये हमारा है इंटरक्रॉपिंग। लेकिन अगर मिक्स क्रॉपिंग की बात करें तो मिक्स क्रॉपिंग अगर हम लोग देखते हैं तो यहां पर हो रहा है मिक्स क्रॉपिंग। मिक्स क्रॉपिंग कैसे भाई, यहां पर कोई पैटर्न नहीं है। हमने यहां पर ये एक फसल लगा दिया, दूसरा फसल लगा दिया, यहां पर लगा दिया, यहां पर ये लगा दिया, मतलब आपस में मिक्स कैसे भी मिक्स है उससे कोई मतलब नहीं है, समझ गए। तो ये मिक्स क्रॉपिंग और इंटरक्रॉपिंग में फर्क है कि भाई यहां पर हम लोग कोई डेफिनेट पैटर्न यूज नहीं करते। अब यहां पर आगे कहता है कि the crops are selected such that nutrient requirement are different. तो ये दोनों के बारे में बात हो रही है, मिक्स क्रॉपिंग और इंटरक्रॉपिंग। दोनों में हम लोग जो जोड़ी बनाते हैं क्रॉप का, जैसे कि यहां पर हम लोग बाजरा और लोबिया का जोड़ी बनाते हैं, वो जोड़ी इस प्रकार से बनाते हैं कि दोनों क्रॉप का जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है वो अलग अलग होना चाहिए। मतलब एक को नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए तो दूसरे को फास्फोरस ज्यादा चाहिए, तब हम उसको एक साथ रखेंगे। ऐसे क्रॉप को एक साथ हम लोग नहीं लगाते हैं जिसका न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट सेम हो। मतलब दोनों क्रॉप को नाइट्रोजन चाहिए तो दोनों क्रॉप को हम एक साथ नहीं लगाएंगे। क्यों? हमको फायदा नहीं है, क्योंकि वहां पर हमें मैक्सिमम आउटपुट नहीं मिलेगा। कहता है कि the crops are selected such that their nutrient requirement are different. This ensures maximum utilization of the nutrient supplied, also prevent pest and diseases from spreading to all the plants belonging to one crop in the field. This way both crops can give better returns. मतलब एक ही जमीन पर दो क्रॉप लगे हैं, दोनों का रिक्वायरमेंट अलग अलग है, तो दोनों एक दूसरे के काम में टांग नहीं अड़ा रहे हैं, लेकिन दोनों का रिक्वायरमेंट सेम हो। जैसे दोनों को नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए तो दोनों आपस में लड़ने लगेंगे कि हम लेंगे नाइट्रोजन तो हम लेंगे, और दोनों अच्छे से ग्रोथ नहीं करने पाएंगे अगर दोनों को भरपूर मात्रा में ना मिले तो। इसलिए यहां पर यह किया जाता है कि क्या किया जाता है, अलग अलग रिक्वायरमेंट वाले क्रॉप को एक साथ लगाया जाता है, ठीक है। इसके बाद यहां पर आगे कहता है कि the growth of different crops on a piece of land in pre planted succession is known as crop rotation, ठीक है। Depending upon the duration, crop rotation is done for different crop combination. The availability of moisture and irrigation facility decide the choice of the crop to be cultivated after one harvest. Crop rotation का मतलब क्या? मतलब कि एक क्रॉप लगाया, फिर हमने दूसरा क्रॉप लगाया, फिर तीसरा क्रॉप लगाया, मतलब क्रॉप बदल बदल कर हम लोग जब हार्वेस्ट खेती करते हैं तो वो हमारा होता है क्रॉप रोटेशन। मतलब यहां पर एक अनाज हम लगाते हैं, फिर उसके बाद दूसरा अनाज लगाते हैं, समझ गए, फिर उसके बाद दूसरा अनाज लगाते हैं, इस प्रकार से क्रॉप रोटेशन हम लोग करते हैं, समझ गए। कहता है कि if crop rotation is done properly then 2 or 3 crops can be grown in a year with good harvest. यहां पर भी हम लोग क्या करते हैं, एक साल में 2 से 3 अनाज उगाने की कोशिश करते हैं।
यहां पर भी वही चीज है कि हम लोग ऐसे अनाज उगाएंगे जो कि सेम न्यूट्रिएंट वाला ना हो, मतलब कि ऐसा प्लांट जिसको नाइट्रोजन चाहिए वो लगाया, फिर दूसरी बार हम लगाएंगे ऐसा प्लांट जिसको फास्फोरस ज्यादा चाहिए, फिर लगाएंगे न्यूट्रिएंट्स नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए। इस प्रकार से हम लोग पलट पलट करके अनाज यहां पर लगाते हैं। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे पास अगला टॉपिक आ जाता है। टॉपिक क्या है? Crop protection management. अब यहां पर क्रॉप के प्रोटेक्शन की हम लोग बात करने वाले हैं। मतलब हमने क्या किया, प्लांट को न्यूट्रिशन दे दिया, अच्छा सीड लगा दिया, अब प्लांट पर कुछ बीमारियां अटैक कर रही हैं, कुछ कीटाणु अटैक कर रहे हैं, तो उससे हम प्लांट को कैसे बचाएंगे, ये चीजें हम लोग बात करने वाले हैं। कहता है कि field crops are infested by a large number of weeds, insect pest and diseases. तो यहां पर कहता है कि जब हम लोग खेतों में अनाज लगाते हैं ना, तो वहां पर बहुत प्रकार के वीड्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, पेस्ट होते हैं, डिजीजेस होती हैं, इन सबसे खतरा होता है प्लांट को। तो हमें इन सबसे क्या करना है, प्लांट को बचाना है। कहता है कि if weeds and pest are not controlled at the appropriate time then they can damage the crop so much that most of the crop is lost. मतलब कि सही समय पर अगर इनको हम लोग नहीं रोकते हैं तो हमारा क्रॉप जो है वो इस कदर डैमेज हो जाएगा कि हमारा क्रॉप पूरी तरीके से बर्बाद हो जाए। अब यहां पर मुझे लगता है कि आपको वीड क्या होता है ये तो पता होगा। जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जो कि खुद से उग जाते हैं खेत में, वो हमारा वीड होते हैं। और इनके होने से क्या प्रॉब्लम है ये अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। यही चीज यहां पर कहता है कि weeds are unwanted plants in the cultivated field. समझ गए, कल्टीवेटेड फील्ड में जो अनवांटेड प्लांट है, मतलब हम लोग यहां पर अगर वीट लगाए हैं हमने खेत में, अपने खेत में हमने गेहूं लगाया है और वहां पर कोई भी दूसरा क्रॉप उग जाए, कोई भी दूसरा हमारा प्लांट उग जाए, तो वो क्या है, हमारे लिए एक प्रकार का वीड है। समझ गए। तो यहां पर यही चीज है कि वीड क्या है, एक अनवांटेड प्लांट है कल्टीवेटेड फील्ड में। जैसे एग्जाम्पल के लिए जेंथियम है, वो क्या है, अनवांटेड प्लांट है, मतलब क्या है, एक प्रकार का वीड है। इसके साथ ही गाजर घास है, मोथा है, ये सारे एग्जाम्पल हैं आपके अनवांटेड प्लांट यानी कि वीड के, मतलब जो जनरली उगते हैं। जनरली कहीं पर खेती करिएगा तो ये सारे प्लांट अचानक से आपको दिखने लगेंगे, ये उदाहरण है। समझ गए। आगे कहता है कि काइपरनिकस ये नहीं, they compete for food. यही चीज है कि भाई वीड क्यों प्रॉब्लमेटिक है हमारे लिए। वीड प्रॉब्लमेटिक इसलिए है क्योंकि जो फूड मिलने वाला था हमारे प्लांट को, हमारे क्रॉप को, वो ये वीड खा जाएगा। जो स्पेस हमारे प्लांट को मिलना था वो ये वीड खा जाएगा। जो सनलाइट मिलना था हमारे प्लांट को ये वीड खा जाएगा। इसलिए वीड हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक है। मतलब कि हमने खेत में डाला फर्टिलाइजर, हमने खेत में डाला मैन्योर ताकि हमारा क्रॉप अच्छा उगे, लेकिन वहां पर आ गया वीड, वीड सारे न्यूट्रिशन को लेने लगा, सनलाइट ऐसे फैलाकर सारा सनलाइट लेने लगा, सारा मैन्योर में से वाटर, खेत में से वाटर लेने लगा, तो यहां पर जो हमारा प्लांट है उसका ग्रोथ अच्छा नहीं होगा। इसलिए यहां पर हमें क्या जरूरी है, हमें यहां पर वीड्स को रिमूव करना जरूरी है ताकि जो प्लांट है उसको सही मात्रा में न्यूट्रिशन, सही मात्रा में वाटर और सही मात्रा में सनलाइट मिल सके और अपने प्रॉपर पोटेंशियल पर, फुल पोटेंशियल पर प्लांट जो है वो ग्रोथ कर सके। समझ गए? आगे यहां पर कहता है कि generally insect pest attack the plant in three ways. अब यहां पर इंसेक्ट पेस्ट की बात हो रही है। अब यहां पर कहता है कि जब प्लांट पर एक इंसेक्ट अटैक करता है तो वो तीन तरीके से अटैक करता है। पहला तो वो प्लांट के रूट को काट देगा, स्टेम को काट देगा और लीफ को काट देगा। आपने कभी देखा है कि कभी आपके घर में सब्जी आती है, उसके पत्तों पर कुछ छेद जैसे आकृति होते हैं, कटे हुए आकृति होते हैं, वो क्यों होते हैं? क्योंकि वहां पर वीड का या फिर पेस्ट का अटैक हुआ है। इसके साथ ही दूसरा तरीका यहां पर इंसेक्ट का अटैक करने का यह है कि ये प्लांट के सेल सैप को सक कर लेते हैं और प्लांट के पार्ट को सक करते हैं। और तीसरा तरीका यह है कि प्लांट के स्टेम में वो छेद कर देते हैं, बोर कर देते हैं और फ्रूट्स में वो बोर कर देते हैं। जैसे अगर आप देखे होंगे कभी आपके घर में सब्जी आता होगा, ध्यान दीजिएगा, आप अपनी मम्मी से भी पूछ सकते हैं कि यहां पर अगर देखो तो जो सब्जी आती है, जैसे टमाटर हो गया, बैगन हो गया या फिर लौकी हो गई, इन सब में आपको कई बार छेद मिलेगा और उस छेद में हो सकता है कोई कीड़ा भी हो। तो वो क्या है, एक प्रकार का इंसेक्ट है जो कि क्या कर रहा है, जो कि फ्रूट में या फिर आपके वेजिटेबल में वो अंदर जा चुका है। समझ गए? They thus affect the health of the crop and reduce yield. ये इन तीन तरीकों से इंसेक्ट जो हैं वो एक प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं और इस तीन तरीके से ये एक प्रकार से प्लांट के यील्ड को, मतलब क्रॉप के यील्ड को कम करते हैं। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग आगे देखें, अब यहां पर आगे डिजीजेस की बात की गई है। कहा जा रहा है diseases in plants are caused by pathogens such as bacteria, fungi and virus. Bacteria, fungi, virus जो है वो प्लांट में डिजीज कॉज करते हैं। This pathogens can be present in and transmitted through soil, water and air. ये कहां कहां से पहुंच सकते हैं? सॉइल से आ सकते हैं, वाटर से आ सकते हैं, एयर से आ सकते हैं। Weeds, insect diseases can be controlled by various method. कई तरीकों से इनको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। One of the most commonly used method is used of pesticide which include herbicide, insecticide and fungicide. इनको खत्म करने के लिए हम लोग पेस्टिसाइड का यूज कर सकते हैं। इसमें हमारा हर्बिसाइड भी आ जाता है, इंसेक्टिसाइड भी आ जाता है, फंगीसाइड भी आ जाता है। अब नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये क्या कर रहा है। हर्बिसाइड क्या करेगा? हर्ब्स को खत्म करेगा, जो कि एक प्रकार के अनवांटेड प्लांट्स है उनको खत्म करेगा। इंसेक्टिसाइड इंसेक्ट्स को खत्म करेगा और फंगिसाइड्स फंगस को खत्म करेगा। समझ गए? These chemicals are spread on crop plant और used for treating seed and soil.
इन केमिकल्स का यूज हम कैसे करते हैं? या तो प्लांट के ऊपर छिड़काव कर दो, प्लांट के ऊपर उनको स्प्रे कर दो, स्पेशल मशीन आता है ऐसे करके स्प्रे करने वाला, स्प्रे कर दो, या फिर इनको सॉइल में मिला दो, सॉइल में मिलाकर भी ये काम करते हैं, समझ गए। However excessive use of these chemicals create problems since they can be poisonous to many plant and animal species and cause environmental pollution. इनका यूज करना एक प्रकार से हमारे लिए, ज्यादा यूज करना हमारे लिए नुकसानदेह भी है। क्यों? क्योंकि ये जो हमारे केमिकल्स हैं ये एक प्रकार के हार्मफुल केमिकल्स हैं। अगर हम इनको ज्यादा क्वांटिटी में यूज करें तो प्लांट्स के लिए भी हार्मफुल हो सकते हैं, और अगर प्लांट्स इनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और हम प्लांट को आगे खाते हैं तो प्लांट खाने से हमको भी हार्म हो सकता है, हमारे लिए भी नुकसानदेह हो सकते हैं, समझ गए। और साथ में ये जब सॉइल में मिल जाते हैं, एनवायरनमेंट में मिल जाते हैं, तो एनवायरनमेंट के लिए भी नुकसानदेह होते हैं, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं। आगे कहता है कि weed control method also include mechanical removal. मतलब कि कोई प्लांट है आपके खेत में, अनवांटेड प्लांट है, उसको मैनुअली भी आप रिमूव कर सकते हैं, मैकेनिकली भी रिमूव कर सकते हैं। Preventive method such as proper seed bed preparation, timely sowing of crop, intercropping and crop rotation also help in weed control. Some other preventive measures against pest are use of resistant varieties, summer ploughing in which field are ploughed deep in summer to destroy weed and pest. अब यहां पर यही चीज कहता है कि देखिए कई और तरीके हैं जिनसे हम लोग पेस्ट को या फिर वीड को खत्म कर सकते हैं। जैसे यहां पर वीड को खत्म करने के लिए पहला तरीका क्या है कि आप लोग मैकेनिकली रिमूव कर दीजिए, हाथ से रिमूव कर दीजिए। इसके अलावा प्रिवेंटिव मेजर क्या है कि आप लोग अच्छे से सीड बेड प्रिपेयर कीजिए, मतलब कि जब अनाज लगाना है उसके पहले अच्छी तरीके से जो मिट्टी है उसको हल चला करके एक प्रकार से अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए, सही समय पर क्रॉप्स लगा दीजिए, इंटरक्रॉपिंग करिए, क्रॉप रोटेशन करिए, इन सब से भी वीड को कंट्रोल किया जा सकता है क्योंकि उसको ग्रोथ का टाइम नहीं मिलता है अच्छी तरीके से। इसके बाद दूसरा प्रिवेंटिव मेजर है पेस्ट के लिए, जैसे रेजिस्टेंट वैरायटी हम लोग यूज करें, मतलब ऐसा सीड चुने जिसमें कि पेस्ट से नुकसान ना हो या फिर डिजीजेज उसको ना लगे, तो यहां पर वो एक प्रकार से प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ में समर प्लाविंग हम लोग कर सकते हैं, मतलब गर्मी के दिनों में मिट्टी को अच्छी तरीके से जोत दो, उससे क्या होगा, उससे यहां पर जो वीड और पेस्ट यहां पर मिट्टी में प्रेजेंट हैं वो सर्वाइव नहीं करेंगे, वो खत्म हो जाएंगे, समझ गए। अब यहां पर कुछ क्वेश्चंस हैं, which of the following condition will give the most benefit. तीन कंडीशन है, कौन से कंडीशन में हमें ज्यादा आउटपुट मिलेगा ये आपको सोच करके आंसर करना है, ठीक है। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर एनिमल प्रोडक्ट के आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू मिलते हैं। तो ये हमें कहां पढ़ना है भाई, एनिमल हस्बेंड्री में पढ़ना है। तो उसके पहले हम लोग क्या देखेंगे, यहां पर स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स देखेंगे। अब यहां पर बात है, हमने क्या किया, हमने पूरा खेती कर लिया, अनाज उगा लिया है, हमारे पास अनाज है, अब इसको हम लोग स्टोर करने वाले हैं स्टोरेज में। कहता है कि storage losses in agriculture produce can be very high. बात है कि अगर आप रियली में देखिएगा ना, तो अनाज जब उगाया जाता है तो अनाज को स्टोर करने के दौरान भी बहुत सारा अनाज खराब हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, समझ गए। कहता है कि भाई यहां पर कि factor responsible for such losses are biotic, insect, rodent, fungi, mites and bacteria. ठीक है, अगर हम बायोटिक कंपोनेंट की बात करें, मतलब जो लिविंग बीइंग्स जो नुकसान पहुंचाते हैं अनाज में, उसमें इंसेक्ट हो सकते हैं, रोडेंट यानी कि जो चूहे वगैरह होते हैं वो हो सकते हैं, फंगस हो सकता है, माइट हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है। इन सबसे हमारा अनाज जब स्टोर किया जाता है उस समय खराब हो सकता है। इसके अलावा एबायोटिक कंपोनेंट भी हो सकते हैं, जैसे कि अच्छी मात्रा में मॉइस्चर ना हो, मतलब मॉइस्चर अगर ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा जहां पर हमने अनाज को स्टोर करके रखा है, तो हमारा अनाज सड़ जाएगा, अनाज बर्बाद हो जाएगा। समझ गए? कहता है कि these factor cause degradation in quality, loss in weight, poor germinability, discoloration of produce, all leading to poor marketability. मतलब कि जब हमने स्टोर किया, अगर उस समय उसमें कोई फंगस लग गया या फिर कोई इंसेक्ट लग गया या फिर एक प्रकार से वहां पर मॉइस्चर ज्यादा हो गया, वो अनाज सड़ गया, तो उससे बहुत तरीके के प्रॉब्लम हो सकते हैं। हो सकता है कि ऐसा नहीं हो कि पूरी तरीके से अनाज हमारा बर्बाद हो जाएगा, नहीं, हो सकता है कि उसकी क्वालिटी खराब हो जाए, जैसे कि उसका वेट कम हो जाए या फिर उसका कलर खराब हो जाए या फिर उसकी क्वालिटी खराब हो जाए, मतलब बहुत तरीके के प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो यहां पर उससे क्या होगा नुकसान? नुकसान कि जो अनाज हमारा 200 रुपए में बिकता वो अब 100 रुपए में बिकेगा, ये नुकसान हो जाता है। समझ गए? कहता है this factor can be controlled by proper treatment and by systematic management of warehouses. मतलब कि अच्छी तरीके से स्टोर करने से पहले अगर हम लोग अनाज को ट्रीट कर दें, उसको वेयर हाउस को अच्छी तरीके से हम लोग मेंटेन करें, तब हमारा ये जो प्रॉब्लम है इसको दूर किया जा सकता है। आगे कहता है कि preventive and control measures are used before grains are stored for future use. हम लोग यहां पर कई प्रकार के कंट्रोल मेजर, कई प्रकार के प्रिवेंटिव मेजर यूज कर सकते हैं अनाज को स्टोर करने के लिए। मतलब कि भाई हम लोग 6 महीने बाद अनाज यूज करने वाले हैं तो उसको स्टोर करेंगे, उसके पहले कई तरीके अपनाकर यहां पर हम लोग इसको प्रिवेंट कर सकते हैं ये चीजें होने से। कहता है कि they include strict cleaning of produce before storage. मतलब जो अनाज हमारा मिला है उसको अच्छे से क्लीन करना। क्लीन कैसे किया जाता है भाई? एक तो उसको साफ किया जाता है, दूसरा आप देखते होंगे कि अगर आपके आसपास खेती होती होगी, आपने खेती कभी देखा होगा, तो अनाज को स्टोर करने से पहले उसको अच्छी तरीके से सुखाया जाता है ताकि उसमें जो मॉइस्चर अवेलेबल है ना, तो मॉइस्चर को हटाया जा सके, ताकि जब उसको स्टोर किया जाए तब वो सड़े नहीं। समझ गए? कहता है प्रॉपर ड्राइंग, वही बात है जो मैंने कहा, proper drying of the produce first in sunlight and then in shade and fumigation using chemicals that can kill pest. Fumigation करके भी हम लोग यहां पर पेस्ट को किल कर सकते हैं, यहां पर खत्म कर सकते हैं। तो ये चीजें हो गई। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे हमारे सामने है अगला टॉपिक, यानी कि अब हम लोग यहां पर एनिमल्स की बात करने वाले हैं, एनिमल हस्बेंड्री की बात करने वाले हैं कि एनिमल से जो चीजें हमें मिलती हैं उसमें हम लोग कैसे प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं।
तो यहां पर एनिमल हस्बेंड्री में भी वही हमारा टारगेट है कि हम लोग क्या करेंगे, साइंटिफिक तरीका अपना करके, साइंटिफिक मेथड्स का यूज करके हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। अब प्रोडक्शन किस चीज का बढ़ाएंगे भाई? प्रोडक्शन बढ़ाएंगे हम लोग मिल्क का, मीट का, या फिर जो एग्स होते हैं उनका, क्योंकि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रहा है वैसे वैसे इनकी रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है। तो यही चीज आइए देख लेते हैं। यहां पर कहता है कि animal husbandry is the scientific management of animal livelistock. मतलब जो एनिमल्स है हमारे पास, कैटल्स हैं, फिश है, या फिर हमारे पास जो चिकन्स हैं, उनका हम लोग क्या करेंगे, एक प्रकार से साइंटिफिक मैनेजमेंट करेंगे। It includes various aspects such as feeding, breeding and disease control. Animal based farming includes cattle, goat, sheep, poultry and fish farming. As the population increases as living standard increase, the demand for milk, eggs and meat also going up. मतलब यही चीज है कि भाई एनिमल बेस्ड फार्मिंग में क्या होता है, हम लोग कैटल्स का यानी गाय बैल वगैरह का ध्यान रखते हैं, भैंस वगैरह रखते हैं, गोट, शीप, पोल्ट्री, फिश, इन सब का फार्मिंग करते हैं। मतलब इनसे जो भी रिक्वायरमेंट है हमें वो हम पूरा करने का कोशिश करते हैं। और यहां पर बात यह है कि जैसे जैसे हमारे देश में पॉपुलेशन बढ़ रहा है और जैसे जैसे हमारे कंट्री में लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ रहा है, वैसे वैसे मिल्क का रिक्वायरमेंट, एग का रिक्वायरमेंट, मीट का रिक्वायरमेंट ये भी बढ़ रहा है। सभी लोगों को अब इन चीजों की रिक्वायरमेंट हो रही है। तो कहता है साथ में the growing awareness of the need for human treatment of livestock has brought in new limitations in livestock farming. साथ में अब क्या हो गया है कि अब हमारे पास एक प्रकार से सरकार भी और समाज भी चाहता है कि जो जानवर रखे जाते हैं उनके साथ भी एक अच्छा व्यवहार हो। मतलब कोई आदमी अगर गाय पाल रहा है, भैंस पाल रहा है या फिर पोल्ट्री का ध्यान रख रहा है, मतलब पोल्ट्री फार्मिंग कर रहा है, तो वो सभी जानवरों के साथ एक अच्छा व्यवहार करे और इस अच्छे व्यवहार में उनका अच्छे से ख्याल रखना भी आता है, मतलब इंक्लूड होता है। तो इसलिए यहां पर क्या हुआ है, यहां पर आपका लाइव स्टॉक फार्मिंग में भी अब कई सारे लिमिटेशन आ चुके हैं। मतलब कि आपको अगर गाय रखना है तो भाई गाय रखना है तो उसके लिए शेड अच्छा बनवाना होगा, उसके लिए साफ सफाई रखना होगा, उसको डिजीज ना हो उसका अच्छे से ध्यान रखना होगा, क्योंकि अब समाज का भी प्रेशर है, कंट्री का भी प्रेशर है, गवर्नमेंट का भी प्रेशर है, सबका प्रेशर है। तो बारी बारी से आइए हम सभी प्रकार के फार्मिंग को देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहां पर कैटल फार्मिंग की बात करते हैं, मतलब गाय, बैल, भैंस वगैरह जो होते हैं उनकी बात करते हैं। अब यहां पर कहता है कि cattle husbandry is done for two purposes, milk and draught labour. मतलब यहां पर कैटल फार्मिंग हम लोग दो रीजन से करते हैं। पहला तो मिल्क के लिए कि भाई हमको दूध मिलेगा, और दूसरा ड्रॉट लेबर, मतलब कि जो बैल होते हैं जिनसे कि हम लोग हल चलवाते हैं या फिर इसी प्रकार का कोई मैनुअल लेबर का वर्क करवाते हैं, उसके लिए भी हम लोग कैटल हस्बेंड्री करते हैं। कहता है कि milk and cattle draught labour for agricultural work such as tilling, irrigation, carting. ये तो बात आप समझ गए कि ड्रॉट लेबर हम लोग किस चीज के लिए करवाते हैं, टिलिंग के लिए, इरिगेशन के लिए, कार्टिंग के लिए, मतलब बैलगाड़ी वगैरह चलाने के लिए यूज करते हैं। Indian cattle belong to two different species, Bos indicus cows, यानी काउज का जो ऑफिशियल नेम है, साइंटिफिक नेम है, वो है बॉस इंडिकस, और साथ में बफेलोस का जो हमारा साइंटिफिक नेम है वो है बॉस बुबालिस, ठीक है। अब कहता है कि milk producing females are called milch animals, यानी जो फीमेल्स होती है, जैसे जो गाय होती है उसको उनको क्या कहा जाएगा, मिल्च एनिमल कहा जाएगा, यानी डेयरी एनिमल्स कहा जाएगा। और साथ में वही जो फार्म लेबर के लिए एनिमल्स यूज होते हैं, कैटल यूज होते हैं, उनको ड्रॉट एनिमल हम लोग कहते हैं। क्यों? क्योंकि उन लोग उनसे हम ड्रॉट लेबर करवाते हैं या फिर ड्रॉट लेबर के लिए उनको यूज में लेते हैं। कहता है कि milk production depends to some extent on the duration of the lactation period, meaning the period of milk production after the birth of a calf. मतलब यहां पर बात है कि जब कोई गाय अपने बछड़े का जन्म देती है, बच्चे को जन्म देती है, उसके बाद जो लैक्टेशन पीरियड होता है, मतलब कि उस बछड़े के लिए जो दूध देने का समय होता है, दूध गाय देती है उस बछड़े के लिए, वही पीरियड होता है कि जब हमें मिल्क मिलता है। तो कहता है कि so milk production can be increased by increasing the lactation period. मतलब कि अगर हमें गाय से ज्यादा दूध चाहिए, भैंस से ज्यादा दूध चाहिए, तो हमें क्या चाहिए होगा? हमें चाहिए होगा कि भाई हम लैक्टेशन पीरियड बढ़ा दें। अब लैक्टेशन पीरियड कैसे बढ़ाएंगे भाई? तो लैक्टेशन पीरियड के लिए भी हम लोग वही करेंगे, क्रॉस ब्रीडिंग करवाएंगे। तो यहां पर हम लोग क्या देखते हैं कि कई सारे ऐसे फॉरेन ब्रीड्स हैं या फिर कई सारे ऐसे एग्जॉटिक ब्रीड हैं, मतलब स्पेशल ब्रीड्स हैं, जैसे कि आपका जर्सी हो गया, ब्राउन स्विस हो गया। इनमें क्या पाया जाता है कि इनमें लॉन्ग लैक्टेशन पीरियड होता है, मतलब ये जो है एक प्रकार से ज्यादा लंबे समय तक दूध देने वाले गाय होते हैं, ठीक है। और वहीं जो हमारे लोकल ब्रीड होते हैं, लोकल ब्रीड जैसे कि रेड सिंधी, साहिवाल, इस प्रकार के जो ब्रीड होते हैं, जो इंडियन ब्रीड हैं, जो इंडियन गाय हैं, वो एक प्रकार से excellent resistance to disease show करती है। मतलब कि जैसे जर्सी गाय है जो कि आपका विदेशों में पाई जाती है, उसको अगर इंडिया में ला करके रख दीजिएगा तो वो सरवाइव नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि उसको बहुत कोल्ड टेम्परेचर चाहिए होता है, अच्छे से उसका ख्याल रखना होता है और साथ में उसको डिजीज का भी खतरा होता है। लेकिन जो इंडियन ब्रीड है वो दूध थोड़ा कम देती है, लेकिन उसको डिजीज लगने का खतरा कम होता है, उसको ज्यादा गर्मी टेम्परेचर सहने का भी कैपेसिटी होता है और उसका उतना ज्यादा ख्याल रखने का जरूरत नहीं होता है। तो यहां पर हमें क्या चाहिए, हमें किस प्रकार का कैटल चाहिए? हमें ऐसा कैटल चाहिए जो कि दूध भी दे ज्यादा क्वांटिटी में, उसका लैक्टेशन पीरियड भी ज्यादा हो और साथ में उसको डिजीज का भी खतरा ना हो। तो हम क्या करें भाई, क्रॉस ब्रीडिंग करवा देंगे।
दोनों प्रकार के गाय को हम ब्रीड करवाएंगे और हमें एक ऐसा गाय का प्रजाति मिलेगा जिसमें कि हमको लैक्टेशन पीरियड भी लंबा हो और डिजीज के प्रति रेजिस्टेंस भी हो। समझ गए? तो यही चीज कहता है कि the two can be cross bred to get animals with both the desired qualities. दोनों को क्रॉस ब्रीड करा के हम ऐसा प्रजाति बनाएंगे, ऐसा गाय तैयार करेंगे जिसमें कि दूध का लैक्टेशन पीरियड भी ज्यादा हो और साथ में यहां पर डिजीज का रेजिस्टेंस भी काफी अच्छा हो। तो इसके बाद हम लोग अगर देखें तो आगे यहां पर कहता है proper cleaning and shelter facilities for cows and buffaloes are required for human farming, for the health of animal and the production of clean milk as well. यानी कि अगर हम एनिमल पाल रहे हैं, अगर हम कैटल पाल रहे हैं, तो उनके लिए प्रॉपर सैनिटेशन होना चाहिए, साफ सुथरा व्यवस्था होना चाहिए, ताकि एक प्रकार से उनको हम अच्छा व्यवस्था दे सके, उनका अच्छे से ख्याल रख सके। और साथ में ये हमारे लिए फायदेमंद इसलिए भी है ताकि जो एनिमल्स हैं उनका हेल्थ अच्छा बना हुआ रहे और साथ में हमें जो मिल्क मिले वो कैसा मिल्क मिले, क्लीन मिल्क मिले। ठीक है, अब आगे कहता है कि animals require regular brushing to remove dirt and loose hair. मतलब कि जो एनिमल्स हैं हमारे पास, यानी जो कैटल्स हैं, इनको साफ रखने के लिए हमें रेगुलर ब्रशिंग करना होगा। उनको साथ में उनका जो हेयर होता है जो कि लूज करते हैं उसको भी हटाने के लिए हमें रेगुलर ब्रशिंग करना होगा। और साथ में कहता है कि they should be sheltered under well ventilated roofed shed that protect them from rain, heat and cold. मतलब कि इन्हें हमें ऐसी जगह पर रखना होगा जहां पर इनको हीट का भी खतरा ना हो, रेन का भी खतरा ना हो, कोल्ड का भी खतरा ना हो, मतलब सभी टेम्परेचर से हमें इन्हें बचा कर रखना होगा, अच्छे से ख्याल रखना होगा। आगे कहता है कि the floor of the cattle shed need to be sloping so as to stay dry and to facilitate cleaning. अब कहता है कि देखिए जहां पर आप कैटल रखिएगा वहां पर जो जमीन आप तैयार कीजिएगा वो इस प्रकार से आप स्लोप बनाइएगा। भाई क्यों स्लोप बनाइएगा? स्लोप इसलिए, मतलब इतना ज्यादा स्लोप नहीं, हल्का सा स्लोप रहेगा। क्यों रहेगा? इसलिए रहेगा क्योंकि जो गाय पाली जाती है या फिर जो बैल भैंस वगैरह पाले जाते हैं उनको जनरली बांध करके रखा जाता है। तो अगर ये यहां पर यूरिन देते हैं या काउडंग फेंकते हैं, देते क्रिएट करते हैं, तो वो आसानी से स्लोप के जरिए बह करके दूसरी डायरेक्शन में चला जाए। और अगर वो वहीं पर जमा हो जाएगा और गाय उसी पर बैठेगी, उसी में रहेगी, तो उसको बीमारी होने का खतरा रहेगा और भी तरीके के प्रॉब्लम्स होने के खतरे रहेंगे। और साथ में क्लीनिंग रखना जरूरी है, इसलिए ये स्ट्रक्चर होना जरूरी है। अब यहां पर आगे हम फूड रिक्वायरमेंट की ओर आते हैं। तो यहां पर कहता है कि the food requirements of dairy animal are of two types, यानी जो डेयरी एनिमल्स होते हैं उनका फूड रिक्वायरमेंट दो प्रकार का होता है। पहला कहता है कि मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट।
Which is the food required to support the animal to live a healthy life. मतलब क्या, पहला आपका फूड हो गया कि भाई नॉर्मल जिंदगी में जो भोजन चाहिए, जिंदा रहने के लिए, अपना डेली लाइफ करने के लिए, नॉर्मल वर्किंग के लिए जो भोजन चाहिए एनिमल को, उसकी बात हो रही है। और दूसरा है हमारा मिल्क प्रोड्यूसिंग रिक्वायरमेंट, मतलब कि जब कोई गाय दूध देती है उस समय उसका जो फूड रिक्वायरमेंट होता है वो अलग होता है, समझ गए। मतलब उसको कुछ ज्यादा न्यूट्रिशन चाहिए होता है ताकि वो अपना जो दूध है उसकी क्वालिटी इंप्रूव कर सके, ज्यादा वो दूध दे सके, क्योंकि उसमें भी भाई एनर्जी लगता है, ठीक है। कहता है कि which is the type of food required during the lactation period, मतलब कि जो मिल्क प्रोड्यूसिंग रिक्वायरमेंट है उसमें हम लोग क्या देते हैं, उसमें हम लोग दूध के समय जो चीजें जरूरी होती हैं, जो कि दूध प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं, बढ़ाती हैं, वो देते हैं। अब यहां पर बात करें तो हम लोग एक प्रकार से जानवरों को खिलाते क्या है, मतलब जो यहां पर कैटल्स हैं उनको हम खिलाते क्या है। तो कहता है कि animal feed includes roughage. Roughage क्या हुआ, एक प्रकार से ऐसा भोजन जिसमें कि फाइबर ज्यादा होता है। जैसे कि आप जो घास फूस देखते हैं, जो कि चारा दिया जाता है जानवरों को, जो कैटल्स को, जो धान का कटाई करके धान का जो डंठल दिया जाता है, जो घास वगैरह दिया जाता है, उसकी बात होती है। इसमें जनरली क्या पाया जाता है, फाइबर पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद दूसरा होता है कंसंट्रेट। कंसंट्रेट दिया जाता है, मतलब कि जो चोकर दिया जाता है या फिर खली दिया जाता है, मतलब कि जैसे जो तेल निकलता है ना, तेल का जो खली बचता है वो दिया जाता है, चोकर दिया जाता है। मतलब एक प्रकार से ऐसी चीजें जिसमें कि फाइबर कम होता है लेकिन प्रोटीन और दूसरे न्यूट्रिएंट ज्यादा होते हैं। मतलब कि यहां पर क्या किया जाता है, दोनों प्रकार के फूड को मिला करके दिया जाता है। यही चीज कहता है cattle need balanced rations containing all nutrients in proportionate amount. मतलब कि कैटल को जिंदा रहने के लिए, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए सभी प्रकार के न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। उसको फाइबर भी चाहिए लेकिन उसको प्रोटीन भी चाहिए और भी चीजें चाहिए ताकि वो अपनी सभी जरूरतों को पूरा कर सके। आगे कहता है कि beside such nutritious food material, certain feed additive containing micronutrients promote the health and milk output of dairy animals. ये जो नॉर्मल फूड रिक्वायरमेंट है ना, उसके अलावा भी कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं जानवरों को, ताकि वो अपने मिल्क की क्वालिटी को इंप्रूव कर सके, मिल्क के आउटपुट को इंप्रूव कर सके। समझ गए? तो आगे यहां पर बढ़े तो आगे यहां पर अब कैटल के बीमारियों के बारे में बात की गई है। कहा जा रहा है कि cattle suffer from a number of diseases, the diseases beside causing death reduces milk production. कहता है कि देखो भाई, जो कैटल्स होते हैं उनमें जो बीमारियां होती हैं, बीमारियां हो सकता है कि वो उनकी जान भी ले ले, लेकिन कई सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि जान नहीं लेती हैं, ज्यादा उनको परेशानी नहीं करती हैं, लेकिन उनका मिल्क प्रोडक्शन कम कर सकती हैं। मतलब कि कई प्रकार की बीमारियां यहां पर कैटल्स को होते हैं। अब यहां पर कहता है कि healthy animal feeds regularly and has a normal posture. अगर कोई एनिमल हेल्दी रहेगा तो वो कैसे शो करेगा, वो नॉर्मल एक डाइट को फॉलो करेगा, नॉर्मल आसानी से खाएगा, उसका पोस्चर नॉर्मल रहेगा, नॉर्मल वो बिहेव करेगा, ठीक है। अब आगे कहता है कि the parasite of cattle may be both external parasite and internal parasite. मतलब एक प्रकार से वैसे ऑर्गेनिज्म जो कि कैटल को बीमारी कॉज करते हैं वो दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला तो एक्सटर्नल हो सकते हैं और दूसरा इंटरनल हो सकते हैं। अब जो एक्सटर्नल पैरासाइट होते हैं वो स्किन पर रहते हैं और स्किन डिजीजेस कॉज करते हैं यहां पर कैटल्स को। मतलब कि जैसे अगर आपने देखा होगा तो टिक होता है, जैसे आप कभी अगर कोई कुत्ता पाला होगा आपने या फिर गाय पाला होगा तो कई सारे छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं। एक कीड़ा होता है, एक टिक जिसको कहा जाता है, वो जाके जानवर के स्किन पर लग जाता है और वहीं से वो क्या करने लगता है, वहीं से वो खून चूसने लगता है। तो इस प्रकार के बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि कैटल्स में बीमारी कॉज करते हैं। कई सारे ऐसी बीमारियां होती हैं जो स्किन पर होती हैं, बाहर होती हैं, स्किन में उनको घाव हो जाएगा और भी तरीके तरीके के प्रॉब्लम्स होते हैं। इसके अलावा इंटरनल पैरासाइट भी होते हैं, मतलब कि ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर ऑर्गेनिज्म जो कि शरीर के अंदर से बीमारी कॉज करते हैं, जैसे कि वर्म्स होते हैं जो कि स्टमक को या फिर इंटेस्टाइन को अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा फ्लूक्स होते हैं जो कि लीवर को डैमेज कर देते हैं कैटल्स के। अब इसके अलावा कई सारे इन्फेक्शियस डिजीज भी हैं जो कि यहां पर जानवरों के बीच फैलते हैं, कैटल्स के बीच फैलते हैं, और ये इन्फेक्शियस डिजीज बैक्टीरिया और वायरसेस की वजह से होते हैं। अब यहां पर कहता है कि यहां पर वैक्सीनेशन दिया जाता है एनिमल्स को ताकि उनको इन वायरल और बैक्टीरियल डिजीजेस से बचाया जा सके, और ये रेगुलर बेसिस पर देना होता है, रेगुलर बेसिस पर इनकी जरूरत पड़ती है। अब यहां पर आगे हम लोग बात करने वाले हैं टॉपिक 12.2.2 पोल्ट्री फार्मिंग, मतलब कि यहां पर अंडों और मुर्गों की हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं। मतलब कि जो चिकन का मीट प्रोडक्शन हो गया वो और अंडा दोनों की हम यहां पर बात करेंगे। अब यहां कहता है कि poultry farming is undertaken to raise domestic fowl for egg production and chicken meat. अब यहां पर क्या करते हैं भाई, हम लोग मुर्गा पालन करते हैं, मुर्गी पालन करते हैं ताकि हम लोग क्या कर सके, एग प्रोडक्शन कर सके और चिकन का मीट का प्रोडक्शन कर सके। कहता है कि therefore improved poultry breed are developed and farm to produce layers for egg and broilers for meat. अब यहां पर कहता है कि इसलिए यहां पर भी हम लोग क्या करते हैं, इंप्रूव्ड पोल्ट्री ब्रीड तैयार करते हैं। जिस प्रकार से हमने क्रॉप्स में एक अच्छी नस्ल का, अच्छी क्वालिटी का क्रॉप तैयार किया, उसी प्रकार से चिकन्स में भी अच्छी क्वालिटी का ब्रीड हम लोग तैयार करते हैं। मतलब कि अगर हम लोग मीट चाहते हैं तो ऐसा नस्ल तैयार करते हैं जिसमें कि हम लोग मीट ज्यादा से ज्यादा प्राप्त कर सके। अगर हम लोग अंडा चाहते हैं तो ऐसा नस्ल तैयार करते हैं जो कि ज्यादा से ज्यादा अंडा दे सके। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर लेयर्स क्या है भाई, लेयर्स ऐसी मुर्गियों को कहा जा रहा है जो कि यहां पर अंडा देने का काम करती हैं, और ब्रॉयलर्स वैसे चिकन्स की बात हो रही है जिनसे कि हम लोग मीट प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो आगे यहां पर कहता है कि the cross breeding programme between Indian and foreign breeds for variety improvement are focused on to develop new varieties for the following desirable traits.
हमने ये चीज बार बार देखा, हम चाहे वो क्रॉप की बात कर रहे थे, कैटल की बात कर रहे थे, उसी प्रकार से यही बात हमारे चिकन में भी आ जाती है, हमारे पोल्ट्री फार्मिंग में भी आ जाती है कि हम लोग क्या करेंगे, एक इंडियन ब्रीड को लेंगे, एक इंडियन मुर्गा मुर्गी को लेंगे और एक हम फॉरेन को लेंगे। क्यों भाई फॉरेन क्यों लेंगे? क्योंकि देखिए जो इंडियन पोल्ट्री है वो इंडियन क्लाइमेटिक कंडीशन के हिसाब से एडेप्टेड है, वो इंडिया में जो गर्मी होती है उसको झेल सकता है, इंडिया में जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको झेल सकता है और इंडिया के हिसाब से वो एडेप्टेड है। लेकिन जो बाहर के देश में कहीं और हो सकता है, कोई भी देश हो सकता है, वहां पर कोई मुर्गा का प्रजाति है, उसमें क्या होगा, वो अंडे ज्यादा देती है या फिर हो सकता है उसमें मीट ज्यादा होता है, लेकिन उसको प्रॉब्लम है कि भाई वो ज्यादा क्लाइमेट नहीं झेल सकता है। तो हम क्या करेंगे, दोनों को मिला देंगे, एक ऐसा नया नस्ल तैयार करेंगे जिसमें कि मीट भी ज्यादा हो और वो क्लाइमेटिक कंडीशन को भी झेल सके। समझ गए? ये तो मैंने एग्जाम्पल दिया। अब यहां पर आगे हम लोगों को क्या देखना है, हम लोगों को यहां पर देखना है कि हमें क्या चाहिए, मतलब किस आधार पर हम लोग ब्रीडिंग करवाते हैं, क्या हमारा टारगेट होता है। तो यहां पर अगर हम लोग फोकस करें तो सबसे पहली बात है कि हम लोग के पास क्या हो, नंबर और क्वालिटी ऑफ चिक्स ज्यादा हो। मतलब कि ऐसा हम लोग मुर्गा मुर्गी लें जिनका जब हम लोग ब्रीडिंग कराएंगे, मतलब कोई मुर्गी है वो अगर अंडा दे तो अंडा ज्यादा संख्या में दे, अगर वो मुर्गी देती है, मतलब मुर्गा मुर्गी चिक्स तैयार करती है, छोटे छोटे चूजे तैयार करती है, तो उनकी संख्या ज्यादा हो ताकि हमें ज्यादा से ज्यादा मुर्गे मिल सके। समझ गए? इसके बाद दूसरा हमारा क्या टारगेट होता है, दूसरा हमारा टारगेट यहां पर होता है कि यहां पर जो ब्रॉयलर पेरेंट हो वो क्या हो, ड्वार्फ हो, क्योंकि हम यहां पर उससे आसानी से चिक प्रोडक्शन कर सके। मतलब जो चूजा है ना उसको क्या क्या तैयार कर सके, आसानी से तैयार कर सके। और उसके लिए जो पेरेंट होगा वो कैसा हम लोग तैयार करेंगे, ड्वार्फ, मतलब उसका हाइट कम होगा, साइज कम होगा, तो उसको मेंटेनेंस कम लगेगा उसमें, इसलिए। इसके बाद यहां पर समर एडेप्टेशन कैपेसिटी होनी चाहिए, मतलब कि हाई टेम्परेचर टॉलरेट करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया में जब समर आता है तब बहुत हाई टेम्परेचर हो जाता है इंडिया में। इसके बाद यहां पर अगला चीज कहता है लो मेंटेनेंस रिक्वायर्ड, मतलब कि उनको मेंटेन करने में ज्यादा टेंशन ना हो, ना तो उनको बीमारियां ज्यादा होती हो और ना तो उनको ज्यादा भोजन देना हो या फिर और भी तरीके के उनको रिक्वायरमेंट ज्यादा ना हो। इसके साथ ही यहां पर कहता है कि reduction in the size of egg laying bird with ability to utilize more fibrous cheaper diet formulated using agriculture by product. अब यहां पर कहता है कि जो एग लेइंग बर्ड है, मतलब जो यहां पर हमारा लेयर है चिकन, वो क्या है, उसका साइज क्या होना चाहिए, छोटा साइज होना चाहिए, ताकि उसको भोजन कम देना पड़े, एनर्जी कम उसमें लगे हमारा जो, और साथ में वो जो भोजन कंज्यूम करे, फूड कंज्यूम करे, वो कैसा हो, वो एग्रीकल्चर बाय प्रोडक्ट हो। मतलब हमारे पास बेकार पड़े हुए जो दाने हैं, जो चावल हैं या फिर कुछ भी है, वो हम दे दें और उसको वो कंज्यूम करके अपना काम चला ले। क्यों? क्योंकि ऐसा होने से, ऐसा करने से हमारा जो इकोनॉमिक बेनिफिट है वो हमें होगा, मतलब सस्ते में हमारा काम हो जाएगा, सस्ते में यहां पर हम लोग चिकन को तैयार कर लेंगे।
अब यहां पर देखिए असील क्या है, एक इंडियन ब्रीड है, और यहां पर लेगहॉर्न क्या है, एक हमारा विदेशी ब्रीड है। इनको मिला करके एक नया प्रजाति हम लोग तैयार करते हैं जिसको कि हम लोग एक प्रकार से मीट प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं। अब यहां पर हम लोग आगे बढ़ते हैं, एग एंड ब्रॉयलर प्रोडक्शन की बात करते हैं। तो यहां पर हम लोग इसको थोड़ा फोकस करके, उसी टॉपिक में है लेकिन थोड़ा सा फोकस करके देख रहे हैं। कह रहा है कि broiler chickens are fed with vitamin rich supplementary feed for good growth rate and better feed sufficiency. यहां पर जो चिकन्स, ब्रॉयलर चिकन्स है, मतलब जिनको कि हम लोग मीट के लिए तैयार करते हैं, इनको हम लोग विटामिन रिच सप्लीमेंट्री फीड देते हैं, मतलब इनको विटामिन ज्यादा खिलाते हैं ताकि इनका ग्रोथ रेट अच्छा हो और साथ में इनमें फीड एफिशिएंसी भी काफी अच्छी हो। साथ में कहता है कि care is taken to avoid mortality and to maintain feathering and carcass quality. अब यहां पर इन पर ध्यान दिया जाता है कि ये एक प्रकार से जिंदा रहें, मर ना जाएं, और साथ में इनका जो फेदरिंग है, मतलब जो पंख वगैरह है उसकी क्वालिटी अच्छी हो, साथ में इनका शरीर का जो स्ट्रक्चर है, शरीर का जो बनावट है, बोन का स्ट्रक्चर है, पूरा मसल का स्ट्रक्चर है, वो काफी अच्छी क्वालिटी का हो। समझ गए। कहता है कि they are produced as broilers and sent to market for meat production, meat purposes, यानी कि इनको ब्रॉयलर के रूप में तैयार किया जाता है, मतलब मीट के लिए इनको तैयार किया जाता है और फिर इनको हम मार्केट में भेज देते हैं कि भाई जाओ इनका मीट कंज्यूम कर लो या फिर मीट इनका यूज कर लो। आगे यहां पर कहता है कि for good production of poultry birds good management practices are important. Poultry birds का अच्छे से प्रोडक्शन करने के लिए अच्छा मैनेजमेंट हमें करना होगा। यह चीज आप बार बार देख रहे हैं, हर क्रॉप में यही चीज बात हो रहा है, चाहे आप कैटल की बात करें, किसी क्रॉप की बात करें या फिर यहां पर चिकन की बात करते हैं। समझ गए। कहता है कि these include maintenance of temperature and hygienic condition in housing and poultry feed as well as prevention and control of disease and pest. तो भाई अच्छा मैनेजमेंट का क्या मतलब है? मतलब है कि अच्छा हम लोग टेम्परेचर मेंटेन करके रखें, जहां पर भी पोल्ट्री को रखें वहां पर ठंडा टेम्परेचर रखने की कोशिश करें, और साथ में यहां पर हम लोग जहां पर भी पोल्ट्री को रखें वहां पर हाइजीनिक कंडीशन होना चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए, और साथ में यहां पर जो भोजन दे वो भी एक प्रकार से साफ होना चाहिए, और यहां पर इनको बीमारियों से बचाने के लिए भी हमें कई बार कई सारे कदम उठाने होंगे, मतलब कि इनमें बीमारियां ना फैलें, इनको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना हो, ये सारी चीजें हमें ध्यान रखनी होगी। आगे कहता है कि the housing, nutritional and environmental requirement of broilers are somewhat different from those of egg layers. मतलब यहां पर जो ब्रॉयलर्स होते हैं जिनको मीट के लिए हम लोग तैयार करते हैं उनका रिक्वायरमेंट अलग होता है, और वहीं जो अंडे देने वाली मुर्गियां होती हैं उनका रिक्वायरमेंट अलग होता है। दोनों को अलग हाउसिंग में रखा जाता है, दोनों का एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट अलग होता है, दोनों का न्यूट्रिशन अलग होता है, तो दोनों को एक दूसरे की जरूरत के हिसाब से चीजें दी जाती हैं।
अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या बात कहा जा रहा है, आगे कहा जा रहा है कि ब्रॉयलर्स के लिए जो राशन होता है, मतलब जो डेली फूड रिक्वायरमेंट होता है, उसमें हम लोग ज्यादा प्रोटीन देते हैं और एडिक्वेट फैट देते हैं, सही मात्रा में हम लोग फैट देते हैं, ठीक है। आगे कहता है कि the level of vitamin A and K is kept high in the poultry feed. जो पोल्ट्री फीड होता है, मतलब जो पोल्ट्री में भोजन दिया जाता है, उसमें विटामिन ए और विटामिन के ज्यादा मात्रा में दिया जाता है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर कहता है poultry fowl suffer from a number of diseases caused by virus, bacteria, fungi, parasite as well as from nutritional deficiencies. जो यहां पर पोल्ट्री में हम लोग चिकन्स को मेंटेन करते हैं, रखते हैं, उनमें कई प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं, कई कारणों से हो जाती हैं, जैसे वायरस से, बैक्टीरिया से, फंगी से, पैरासाइट से, या फिर न्यूट्रिशन की कमी से। This necessitate proper cleaning, sanitation, spraying of disinfectant at regular interval. Appropriate vaccination can prevent the occurrence of infectious diseases and reduce loss of poultry damage of an outbreak of disease. तो यहां पर यही चीज कहता है कि देखो कई प्रकार से बीमारियां होती है, वायरस से, बैक्टीरिया से, फंगी से, पैरासाइट से, बहुत चीजों से। तो इनको रोकने के लिए हमको क्या करना होगा, प्रॉपर क्लीनिंग करना होगा, सैनिटेशन रखना होगा, हम लोग डिसइंफेक्टेंट का रेगुलर छिड़काव करेंगे कुछ अंतराल पर। इसके बाद यहां पर हम लोग क्या करेंगे, अप्रोप्रिएट वैक्सीनेशन करवाएंगे ताकि यहां पर इन्फेक्शस डिसीजेस को रोका जा सके। और इसके साथ ही हम लोग यहां पर क्या करेंगे, हम लोग यहां पर जब बीमारियां हो या फिर जब डिजीज हो तो उस समय में यहां पर हम लोग वही चीज करेंगे, वैक्सीनेशन करवाएंगे, स्प्रेइंग करेंगे, कुछ भी करेंगे। मतलब पहले प्रिवेंशन भी करना है और अगर कुछ हो जाए तो उस समय भी हमें स्टेप उठाने हैं ताकि इस चीज को रोका जा सके। अब यहां पर आगे हमारे सामने आ जाता है फिश प्रोडक्शन। अब यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं फिश प्रोडक्शन के बारे में, जो कि हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि फिश भी हम लोग कंज्यूम करते हैं। तो यहां पर कहता है कि fish is a cheap source of animal protein for our food. Fish production includes the finned to true fish as well as shellfish such as prawns and molluscs. अब यहां पर बात है कि फिश हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही सस्ता प्रोटीन का सोर्स है। अब यहां पर जब हम लोग फिश प्रोडक्शन की बात करते हैं तो इसमें दो प्रकार के फिश आते हैं, पहला तो फिन्ड फिश और दूसरा यहां पर शेल फिश। इन दोनों को जरा सा देखिए, ये आपके सामने जो फिश दिख रहे हैं ये कौन से फिश है, फिन फिश है, यानी फिन्ड फिश। इनमें क्या होता है, हड्डियां होती हैं, ठीक है। अब यहीं पर यहां देखिए, ये आपके क्या है, ये शेल फिश है। शेल फिश कहने का मतलब क्या है, इनके शरीर में हड्डियां नहीं होती बल्कि शेल होते हैं। ये लॉबस्टर है, इसके ऊपर से कवर है, यहां पर मसल्स है, इसके ऊपर से कवर है, स्कैलप है, क्रैब है, इन सबके शरीर के ऊपर से कवर होता है, शेल होता है। तो ये शेलफिश भी एक प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, फिश प्रोडक्शन में प्रोड्यूस इनको भी साथ में हम लोग करते हैं।
आगे कहता है कि there are two ways of obtaining fish. दो प्रकार से फिश हमें प्राप्त होते हैं। पहला क्या है, नेचुरल रिसोर्सेज के से, और यहां पर क्या होता है, यहां पर कैप्चर फिशिंग होता है। मतलब कि जैसे नदी बह रहा है, समंदर है पूरा, वहां पर हम लोग क्या करते हैं, कैप्चर फिशिंग करते हैं। कैप्चर फिशिंग कहने का क्या मतलब हुआ? कैप्चर फिशिंग कहने का यह मतलब हुआ कि आप गए किसी बड़े से नदी में या फिर बड़े से आप समंदर में गए और वहां पर आपने जाल फेंका, मछलियां पकड़ ली, घर ले आए, यह हो गया कैप्चर फिशिंग। इसके बाद है यहां पर the other way is by fish farming which is called culture fishing. दूसरा तरीका है कि आप मछलियों को पालते हैं, मछलियों को पाल करके उनको बड़ा करते हैं और फिर उनको वहीं से निकाल करके बेच देते हैं। जैसे कि आप कहीं गए होंगे और कहीं पर तालाब में इस प्रकार से फार्मिंग होता है, फिश फार्मिंग, ये क्या है, ये आपका कल्चर फिशिंग है। मतलब कि आप एक छोटे से मछली को लेकर, मछली का दाना लेकर, मछली का एक छोटा सा बीज लेकर आप क्या करते हैं, यहां पर मछली को बड़ा करते हैं और फिर उसको बेच देते हैं। ये क्या हो गया भाई, ये हो गया आपका कल्चर फिशिंग। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि the water source of the fish can be either sea water और the fresh water. यहां पर बात है कि भाई देखो, वाटर सोर्स क्या है आपके मछली के लिए, वो दो प्रकार का हो सकता है, या तो सी वाटर या तो फ्रेश वाटर। सी वाटर मतलब क्या, मतलब कि आप लोग जा रहे हैं कहां, समंदर में। फ्रेश वाटर कहां, मतलब कि आप नदी में से जाकर मछली निकाल रहे हैं या फिर आप किसी तालाब में से मछली निकाल रहे हैं। अब कहता है कि fishing can thus be done both by capture and culture of fish in marine and fresh water ecosystem. अब यहां पर कल्चर फिशिंग और कैप्चर फिशिंग आप दोनों जगहों पर कर सकते हैं, मतलब कि आप फ्रेश वाटर में भी कर सकते हैं, मरीन में भी कर सकते हैं, और दोनों को हम लोग यहां पर देखेंगे। मतलब कि आप समंदर में जाकर क्या कर रहे हैं, मछली पकड़ रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, कैप्चर फिशिंग कर रहे हैं। आप नदी में जाकर कर रहे हैं तो भी कैप्चर फिशिंग कर रहे हैं। अगर तालाब में जाकर आप कैप्चर फिशिंग कर रहे हैं, मछली पकड़ रहे हैं, तो कैप्चर फिशिंग है। लेकिन अगर आप अपना कंडीशन में उसका ध्यान रख करके मछली को बड़ा कर रहे हैं, मछली को खेती के जैसा उगा रहे हैं, तो वो क्या हो गया, आपका कल्चर फिशिंग हो गया। और ये कल्चर फिशिंग समुद्र में भी होता है और नदियों में भी होता है, तालाबों में भी होता है। कैसे, हम यहां पर आगे अभी देखने वाले हैं। अब यहां पर सबसे पहले मरीन फिशरीज की बात की जा रही है। कहता है कि India's marine fishery resources include 7500 kilometre of coast line and deep seas beyond it. मतलब यहां पर जो समुद्र में यहां पर हम लोग फिशिंग करते हैं, वो फिशिंग कहां होता है भाई, हमारे देश में भाई बहुत बड़ा हमारा समुद्र का घाट है, समुद्र का किनारा है, तो वहां पर फिशिंग होता है। उसके आगे भी जाकर हमारे देश के मछुआरे जो हैं वो फिशिंग का काम करते हैं। अब यहां पर जो मरीन फिश है, यानी कि समुद्र से जो मिलने वाली मछलियां हैं, उनमें हमारे जो कुछ वेराइटीज हैं उसमें आ जाता है पॉम्फ्रेट, मैकरल, टूना, सर्डेन या फिर बॉम्बे डक। ये कुछ एग्जाम्पल हैं ऐसी मछलियों के जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। आगे कहता है कि marine fish are caught using many kind of fishing net from fishing boats. Fishing boat के साथ बहुत प्रकार के फिशिंग नेट का यूज करके, जाल का यूज करके यहां पर मछलियों को पकड़ा जाता है। अब यहां पर बात है कि इस इलाके में अगर हम मछलियां पकड़ रहे हैं समंदर में जाकर, तो हम यील्ड कैसे बढ़ाएंगे? तो यील्ड बढ़ाने का मतलब क्या है कि हमने एक बार जाला फेंका, जितना ज्यादा मछली हम ले सकते हैं उतना ज्यादा हम पकड़ लें। तो कहां हम ज्यादा मछली पकड़ेंगे? जहां पे ज्यादा मछली होगा। तो ज्यादा मछली मतलब क्या? ज्यादा यील्ड। तो यील्ड कैसे बढ़ाया जाएगा? यह बढ़ाया जाता है कि हम क्या करें, फिश का इलाका खोजें। ऐसे इलाके जहां पर ज्यादा मछलियां रहती हैं वहां पर अगर हम जाला फेंकते हैं तो हम ज्यादा मछली पकड़ेंगे। तो इस काम को करने के लिए सैटेलाइट का यूज किया जाता है, इको साउंडर का यूज किया जाता है, कई सारी ऐसी तकनीक यूज की जाती है ताकि ऐसे इलाके खोजे जाएं जहां पर ज्यादा मछलियां पाई जाती हैं और वहां पर मछुआरे जाकर के मछली पकड़े। समझ गए? आगे देखें तो आगे यहां पर कहता है कि some marine fish of high economic value are also farmed in sea water. कुछ मछलियां, कुछ मरीन फिश जो कि बहुत हाई इकोनॉमिक वैल्यू की हैं, बहुत उनकी कीमत ज्यादा है, उनका भी फार्मिंग कहां होता है? सी वाटर में होता है। मतलब सी वाटर से उनको लिया जाता है। जैसे आपको फिंड फिश जिसमें मलेट हो गया, बेतकी हो गया और पर्ल स्पॉट हो गया, शेल फिश जैसे कि प्रॉन हो गए, मसल हो गए, ऑयस्टर हो गए। अब यहां पर एक चीज है कि जो ऑयस्टर होता है इसको पर्ल के लिए भी, मोती के लिए भी कल्टीवेट किया जाता है। मतलब इनको मीट के लिए नहीं, मोती के लिए भी कल्टीवेट किया जाता है। मतलब क्या, ये आपका एक ऑयस्टर है, इसमें मोती बनता है, जो कि मोती आप रियली जानते हैं ना, वो मोती इसके शरीर में बनता है। कैसे बनता है तो मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर इसके अंदर ये देखिए, यहां पर मोती तैयार हो रहा है और इसी मोती को निकाल करके मार्केट में बेचा जाता है। ये रियल मोती है, समझ गए। और यहां पर मार्केट में तो कई सारे डुप्लीकेट होते हैं, लेकिन वो जो मोती मैंने आपको दिखाया वैसे जो तैयार होता है वो रियल मोती होता है, जो कि काफी कीमती होता है, समझ गए। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है, कहता है कि as marine fish stocks get further depleted, the demand for more fish can only be made by culture fisheries, a practice called mariculture. अब मैरीकल्चर क्या होता है भाई? मैरीकल्चर एक प्रकार का कल्चर फिशरिंग होता है। मतलब कि समंदर में जब हम लोग कल्चर फिशिंग करते हैं तो वो हमारा मैरीकल्चर कहलाता है। तो यहां देखिए, ये आप तस्वीर देख रहे हैं, यहां पर आप क्या देख रहे हैं, समंदर है। समंदर में क्या किया गया है, समंदर में कई सारे जाले बना दिए गए हैं। मतलब कि सोचिए कि एक आपका नेट है, जाला है, जिसको समंदर में डाल दिया गया और उसके अंदर आपको क्या डाल दिए गए, मछलियां डाल दी गई। मतलब कि जो मछली है वो रहेगा तो इसी जाले के अंदर रहेगा। ये जाला बाल्टी जैसा है, बाल्टी जैसा इसका स्ट्रक्चर है, इसी के अंदर मछली है, उसी में घूम रहा है, बस पानी आर पार हो रहा है, मछलियां बाहर नहीं जा सकती हैं। और यहां पर यह जो फिशिंग का कल्चर है यह कहा जाता है मैरीकल्चर, ठीक है। और यह कहां किया जाता है, समंदर में एक प्रकार से किया जाता है, ठीक है।
अब यहां पर आगे हम लोग बात करते हैं इनलैंड फिशरीज के बारे में, यानी ऐसा फिशिंग जो कि आपको समुद्र से नहीं बल्कि जमीन के अंदर होता है। मतलब जमीन के अंदर कहने का मतलब कि समुद्र के किनारे से दूर, या तो नदियों में या तो तालाबों में, मतलब फ्रेश वाटर की बात हो रही है यहां पर। तो कहता है कि fresh water resources include canals, pond, reservoir and river. Brackish water resources where sea water and fresh water mix together such as estuaries and lagoons are also important fish reservoir. अब यहां पर बात है कि फ्रेश वाटर कहां पाया जाता है भाई, तो नदियों में पाया जाएगा, इसके अलावा कैनल्स में पाया जाएगा, पॉन्ड में पाया जाएगा, रिजर्वायर में पाया जाएगा। इन जगहों पर फ्रेश वाटर में आपको फिशिंग किया जाता है। इसके साथ यहां पर ब्रैकिश वाटर की बात की जा रही है, मतलब कि यहां जहां पर फ्रेश वाटर और सी वाटर मिलते हैं वहां पर भी फिशिंग बहुत अच्छा होता है। जैसे कि जो एस्ट्यूरीज होते हैं या फिर लगून होते हैं। अब एस्ट्यूरीज के बारे में पढ़ाया है मैंने क्लास 9 के ज्योग्राफी के चैप्टर नंबर 3 में, वो जाकर के आप देख सकते हैं अगर आपको नहीं पता होगा। शॉर्ट में ये समझिए, एस्ट्यूरी कहने का मतलब है कि जो नदी आकर के समुद्र में मिल रही है, लेकिन समुद्र में मिलने से पहले उसका रास्ता एक प्रकार से ब्लॉक्ड है, एक नैरो स्केप है यहां पर। तो ये जो इलाका है जहां पर समंदर का पानी, नदियों का पानी आपस में मिल रहा है, वो एक प्रकार से एस्ट्यूरी फॉर्मेशन करता है और वो एक प्रकार से एक लेक जैसा या पॉन्ड जैसा आकृति क्रिएट कर देता है, लगभग उस प्रकार का। तो यहां पर इमेज में अच्छी तरीके से दिख नहीं रहा होगा, वहां पर इमेज दिखाकर मैंने बताया, ठीक है। तो यहां पर यह भी क्या है, इंपॉर्टेंट फिश रिजर्वायर है, यहां पर बहुत अच्छी क्वांटिटी में आपको फिश मिल जाते हैं। आगे कहता है कि while capture fishing is also done in such inland water bodies the yield is not high. मतलब कहता है कि अगर नदियों में आप जाकर के जाला फेंक करके मछली पकड़ने का कोशिश करें, पॉन्ड में कोशिश करें, तो यहां पर आपको उतनी बड़ी मात्रा में क्वांटिटी में, उतने बड़े क्वांटिटी में मछलियां नहीं मिलती हैं, समझ गए, यील्ड उतना ज्यादा नहीं है। Most fish production from these resources is through aquaculture. मतलब कि जो यहां पर फ्रेश वाटर में मछलियां पकड़ी जाती हैं या फिर जो मछलियों का कल्चर होता है, मछलियां जो प्राप्त की जाती हैं वो एक्वाकल्चर से प्राप्त की जाती हैं। एक्वाकल्चर कहने का मतलब क्या है? मतलब कि मछलियों का सीड से लेकर, मतलब मछलियों के छोटे बच्चे से लेकर उसको पूरा बड़ा तक तैयार किया जाता है पॉन्ड में। मतलब कि पूरा ध्यान रख करके एक सीड लिया, उसको ख्याल रख करके बड़ा करते करते कई महीनों में बड़ा किया और फिर उसको मार्केट में जाकर के बेच दिया। ये आपका होता है एक्वाकल्चर, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है, कहता है कि fish culture is sometime done in combination with rice crop. कई बार क्या होता है कि जहां पर राइस क्रॉप लगाया जाता है ना, तो राइस क्रॉप धान के खेत में क्या होता है, वहां पर आपको पानी काफी ज्यादा भर दिया जाता है, मतलब इतना पानी इतना पानी भरा हुआ होता है, तो वहीं पर क्या कर दिया जाता है, उसी खेत में वहां पर फिश ग्रो किया जाता है, मछलियां डाल दी जाती हैं और वो मछलियां ग्रो कर जाती हैं। तो यह भी एक प्रकार से कल्चर होता है जहां पर की मछलियां ग्रो की जाती हैं। अगर कुछ कोई व्यक्ति, अगर कोई किसान है, कोई व्यक्ति है, बहुत एकदम चाहता है कि एकदम पूरा जितना आउटपुट हो सके, जितना ज्यादा यील्ड हो सके, उतना ज्यादा मुझे यील्ड चाहिए, तो यहां पर इंटेंसिव फिश फार्मिंग कैसे होगा भाई? तो ये होगा कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम में। अब यहां पर क्या होता है, यहां पर क्या होता है जरा सा समझते हैं। तो यहां पर आपको कई सारे, मतलब 5 या 6 प्रकार की मछलियां जो होती हैं वो एक ही फिश पॉन्ड में डाल दी जाती हैं और ये स्पीसीज इस प्रकार से सिलेक्ट की जाती हैं कि ये आपस में झगड़ा ना करें, आपस में मतलब इनका कोई कंपटीशन ना हो, ये एक दूसरे से इनको कोई मतलब नहीं है। ऐसी मछलियों को यहां पर सिलेक्ट करके एक ही पॉन्ड में 5 या 6 प्रकार की मछलियां डाल दी जाती हैं और इस प्रकार के सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रकार के सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, ये देखिए, ये कहते हैं कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम, ठीक है। अब इसके बाद यहां पर आगे हम लोग बात करें तो यहां पर आगे कहता है कि as a result the food available in all the part, एक लाइन छूट गया, so they do not compete for food among them having different type of food habit. मतलब ये जो 5-6 मछलियां हैं ना, ये क्यों कंपीट नहीं करेंगी? क्योंकि इनका फूड हैबिट अलग अलग है। इसलिए कहता है कि as a result the food available in all the part of pond is used. Pond के हर एक पार्ट में जो फूड होगा वो यूज होगा। क्यों ऐसा होगा? ऐसा इसलिए होगा क्योंकि यहां पर कुछ मछलियां जो हैं वो पानी के अपर लेवल में फूड कंज्यूम करती हैं, कुछ मछलियां पानी के लोअर लेवल में, कुछ उसके नीचे और कुछ नीचे पानी के नीचे जमीन पर से फूड कंज्यूम करती हैं। तो फूड कहीं भी हो, कोई दूसरा मछली दूसरे मछली के रास्ते में नहीं आएगा, दूसरे मछली से पहले मछली को कोई मतलब नहीं है। जैसे उदाहरण के लिए कटलस मछली जो है वो सरफेस फीडर है, पानी के सरफेस पर वो भोजन ग्रहण करती है। जो रोहू मछली है वो पानी के मिडिल जोन में भोजन ग्रहण करती है। इसके बाद जो मृगल है या फिर कॉमन कार्प है वो पानी के सबसे लोअर लेवल पर जाकर फूड लेती है, समझ गए। और इसके साथ ही ग्रास कार्प है वो वीड पर एक प्रकार से कंज्यूम करती है, समझ गए। तो ये जो मछलियां की प्रजाति है ये एक साथ एक ही पॉन्ड में सर्वाइव कर सकती हैं, एक दूसरे से ये बिल्कुल भी कंपीट नहीं करेंगे। Can use all food in the pond without competing with each other. This increase the food fish yield in the pond. तो ये देखिए, ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये तस्वीर यही चीज दिखा रहा है कि एक मछली है अपर लेवल पर सर्वाइव कर रहा है, दूसरा मछली दूसरे लेवल पर, तीसरा मछली है वो सबसे नीचे लेवल पर जाकर के सर्वाइव कर रहा है, अपना फूड कंज्यूम कर रहा है, अपना रह रहा है। सभी मछलियों को एक दूसरे से कोई मतलब नहीं है, ये अपना अपना काम कर रहे हैं, एक दूसरे के काम में कोई टांग नहीं अड़ा रहा है, ठीक है। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे कहता है कि one problem with such composite fish culture is that many of these fish breed only during monsoon. अब यहां पर बात है कि प्रॉब्लम यह आता है कि इनमें से ज्यादातर जो मछलियां हैं वो ब्रीडिंग कब करती हैं, मॉनसून में करती हैं। अब यहां पर बात है कि इन सभी के फिश सीड को हमें कलेक्ट करना होगा, क्योंकि भाई एक बार मछली बड़ी हो गई उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन मछली फिर से हमें तैयार करना है ना, तो उनका सीड हमें फिर से चाहिए।
तो यहां पर जब फिश सीड कलेक्ट किया जाता है ताकि नए मछलियों को तैयार किया जाए, तो यहां पर एक मछली दूसरे मछली के साथ मिक्स हो सकती है, ज्यादातर मिक्स ही हो जाता है क्योंकि एक ही सीजन में ये सारी मछलियां अंडे देती हैं। तो यहां पर यह प्रॉब्लम होता है कि अच्छी क्वालिटी का सीड नहीं मिलता है, मतलब कि कोई अच्छी क्वालिटी, अच्छा कोई आप फिश का देख रहे हैं उसका क्वालिटी का, अच्छी क्वालिटी का सीड आपको चाहिए, वो आपको नहीं मिलेगा। इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, इस प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए अब क्या किया जाता है, अब यह किया जाता है कि इन मछलियों को पॉन्ड में ही यहां पर ब्रीड करवाया जाता है और उसके लिए हार्मोनल स्टिमुलेशन यूज किया जाता है, मतलब आर्टिफिशियली हार्मोन देकर उनको क्या करवाया जाता है, ब्रीड करवाया जाता है। और इसकी वजह से क्या हुआ है, अब हमारे पास प्योर फिश सीड आसानी से अच्छी मात्रा में, अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल हो चुके हैं। तो ये एक प्रकार से मछलियों की बात हो गई, फिश कीपिंग की बात हो गई। अब यहां पर हम लोग बात करते हैं बी कीपिंग की, मतलब कि यहां पर हम लोग अब हनी प्रोडक्शन की बात करेंगे जो कि किसान कर सकते हैं। तो यहां पर बात है honey is widely used and therefore bee keeping for making honey has become an agricultural enterprise. Honey जो है वो बहुत ज्यादा यूज होता है, आप भी कंज्यूम करते हैं, मैं भी कंज्यूम करता हूं, और इसलिए हनी का प्रोडक्शन करना वो भी एक प्रकार से बहुत फायदे का सौदा अब बन चुका है। Since bee keeping needs low investment, farmer use it as an additional income generating activity. Bee keeping के लिए बहुत ज्यादा पैसा नहीं लगता है, बहुत कम पैसे में आप बहुत अच्छी क्वांटिटी में यहां पर हनी भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहां सॉरी हनी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहां पर कम पैसा लगा करके जो किसान है वो अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं, इसलिए इसको करना एक प्रकार से लिए किसानों के लिए फायदेमंद है। In addition to honey, the beehive are a source of wax which is used in various medical preparations. यहां पर ये जो बीज हैं ये आपको वैक्स भी फॉर्मेशन करती हैं जो कि बहुत प्रकार के मेडिकल प्रिपरेशन में यूज होते हैं। आगे कहता है कि the local variety of bee used for commercial honey production such as Apis cerana indica, commonly known as Indian bee, A dorsata the rock bee and the A flori the little bee. ये आपको कुछ इंडियन प्रजाति हैं जिनको कि हनी प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है। अब कहता है कि an Indian bee, an Italian bee variety mellifera has been brought into increase yield of honey. यहां पर अब क्या किया गया है, एक इटालियन बी वेराइटी को इंडिया में लाया गया है ताकि यहां पर जो हनी प्रोडक्शन है उसका यील्ड बढ़ाया जा सके। तो इटालियन बी वेराइटी को क्यों लाया गया भाई? इसको इसलिए लाया गया क्योंकि यहां पर जो ये इटालियन बी है इसका हनी कलेक्शन काफी हाई है और ये जो है उतना ज्यादा काटते नहीं है, मतलब उतना ज्यादा स्टिंग नहीं करते हैं और ये किसी भी बिहीव में ज्यादा लंबे समय तक रहते हैं और ब्रीड काफी अच्छी तरीके से करते हैं। और पूरी दुनिया में मतलब जहां पर भी एक प्रकार से कमर्शियल हनी प्रोडक्शन होता है वहां पर इसी प्रकार से आपको इसी प्रकार के जो हनी बी हैं उनका यूज किया जाता है। समझ गए?
अब यहां पर आपको अगर मैं उदाहरण दिखाना चाहूं हनी बी प्रोडक्शन का, तो हनी प्रोडक्शन का, तो ये आप यहां पर देख सकते हैं। यहां पर आपको इस प्रकार के फार्म्स छोटे छोटे बनाए जाते हैं जहां पर दो बी हैं वो रहते हैं और हनी का प्रोडक्शन करते हैं, और उन बॉक्सेस में इस प्रकार के स्लॉट लगाए जाते हैं जिसमें कि हनी मेकिंग होता है, हनी तैयार होता है और इनसे हनी फिर निकाला जाता है। और इसके साथ देखें तो इस प्रकार से आपको खेती होती है इंडिया में जहां पर कि जो हनी है उसका प्रोडक्शन होता है। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो कहता है कि the value और quality of honey depends upon the pasturage और the flower available to the bees for nectar and pollen collection. In addition to adequate quantity of pasturage, the kind of flower available will determine the taste of the honey. अब यहां पर बात है कि देखो, हनी बी ऐसा नहीं है कि हनी बी को सिर्फ पालने से आपको ज्यादा हनी मिल जाएगा या हनी की क्वालिटी अच्छी होगी। जो हनी की क्वालिटी है वो डिपेंड करती है कि यहां पर जो पास्चरेज है वो कैसा है, साथ में जो आपके इलाके में फ्लावर्स हैं वो कैसे हैं, फ्लावर हैं या भी नहीं है। अगर फ्लावर नहीं होगा तो भाई हनी भी नहीं होगा, समझ गए। तो यहां पर हनी का क्वालिटी, हनी का टेस्ट इलाके में प्रेजेंट फ्लावर के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। अब यहां पर देखें तो ये हमारा एक प्रकार से चैप्टर खत्म होता है। यहां पर ये आपका आ गया समरी, अभी तक आपने क्या सीखा है। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, अगले चैप्टर में। अब तो चैप्टर अगला है नहीं, किसी दूसरे सब्जेक्ट के वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।